टोटल 900 पेज का बुक है। आपके पास थोड़ा बल्कि बुक है बट ये पहला बुक है और दो बुक है सेम। सो जनरली जो मैं मेरा फुल कोर्स करता हूँ ना, वहाँ पे साढ़े तीन चार महीना बैच चलता है। सो वहाँ पे स्टूडेंट ने लिखा हुआ जो नोट्स है हर एक सम किया हुआ वही है। सो जनरली sfm में स्टूडेंट ये बोल के आता है कि उसको फास्ट ट्रैक बैठना है, बट मैंने प्रॉब्लम ये रियलाइज किया उसको प्रॉब्लम फाउंडेशन में रहता है और उसकी वजह से वो कॉम्प्लिकेटेड सम नहीं कर पाता है। सो, अब दूसरा एक पर्सपेक्टिव क्या है कि आप यहाँ पे मैं जब थोड़े बहुत ही सम रखूँ और वही कराऊँ तो आप घर पे जाके फिर पीएम निकालोगे, फिर आरटीपी, फिर पास पेपर, और जब समेटोगे ना सब चीज को तो आपको रियलाइज होगा कि मोर देन पाँच छह सोर्सेज है और उसके बावजूद सम खत्म नहीं हो रहा है। सो बहुत सारे सम हो जाते हैं। सो अभी यही जो ओवर the last six years मैंने स्टूडेंट का एक्सपीरियंस सुना, तो मैंने ये सब सिमुलेट किया हुआ है एक नोट्स के अंदर। सो जितना भी वैरायटी है इंस्टीट्यूट का, लेटेस्ट पीएम इंक्लूसिव जो अभी रिसेंटली अभी I think अक्टूबर में रिलीज हुआ वो भी, वो सब कंसीडर करके मैंने डिफरेंट वैरायटीज जितना भी इंस्टीट्यूट का है वो डाल दिया है। और वही मैं स्टूडेंट को वो साढ़े तीन चार महीने का जो मेरा बैच होता है उसमें पढ़ाता हूँ, वही मैं आपको भी नोट्स दिया हूँ। Of course there are more than six hundred seven hundred sums और बहुत सारे मेरे हैंडक्राफ्टेड एग्जाम्पल्स है जो क्लास में स्टूडेंट ने स्पॉन्टेनियसली डाउट पूछे उसके सब एग्जाम्पल्स है। प्लस काफी सारा मैंने cfa इंस्टीट्यूट का कंटेंट रखा हुआ है, खास करके वो टॉपिक्स में जहाँ पे इंस्टीट्यूट ने अपने को सम नहीं दिए। बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स जैसे कि इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स है, ब्लैक एंड स्कोल्स है, बाइनोमियल्स है, ऐसे में इंस्टीट्यूट का एक एक दो दो सम्स ही है और उसमें भी सोल्यूशन में कुछ एक एरर्स वेरर्स है। अब वो सब आता भले थियरी के फॉर्म में हो, बट वो थियरी लिख ही नहीं पाते जब तक अपने को कॉन्सेप्ट या उसका सम्स करने नहीं आता। सो, वो सब के रिगार्डिंग मैंने मल्टीपल सोर्सेज से भी सम रखे हुए। सो ऑफकोर्स सिलेबस बहुत लंबा लगेगा आपको, बट, uh, हर एक टॉपिक इंटरकनेक्टेड है। सो मैं अभी वही डिस्क्राइब करने वाला हूँ कि कैसे ये सब पढ़ने का, कि क्या फ्लो में पढ़ने का। तो मैं आपका अपना जो अभी लेक्चर कंटिन्यू हो रहा है मैं वही फ्लो में पढ़ा रहा हूँ जो फ्लो में आप पढ़ोगे और वही फ्लो में नोट्स भी है। So in the same flow जाना है, कुछ आगे पीछे करने की जरूरत नहीं है। और ये सब करने के बाद if you want to go with PM and RTP you can go that, all that thing is covered. So if you go there it's gonna be perhaps second revision, right? So don't worry about that. मैं चाहता हूं कि वो सब एक ही में सोर्स में हो जाए। हाँ, अभी क्या होगा पता है, यहाँ पे जो मैंने आपको नोट्स दिया है ना, जस्ट आप अगर उसमें थोड़ा आगे घूमोगे ना तो इंडेक्स पे अगर आप आओगे ना, मैं सेगमेंट वन क्या है कैपिटल मार्केट में वो डिस्कशन करूंगा, बट आप इंडेक्स पे आ गए पब्लिक, तो इंडेक्स पे आपको कुछ दिख रहा है, वहां पे पांच टॉपिक्स है, mutual funds, portfolio, equity, bond और मर्जर्स एंड एक्विजिशंस। एवरीवन, अब न्यू कोर्स हो या ओल्ड कोर्स हो, सेगमेंट नंबर वन ये जो मेरा बुक है और इसके बाद जो दूसरा बुक आपको दूंगा मैं सेगमेंट नंबर टू, वो सबके लिए सेम है। अनफॉर्चुनेटली न्यू कोर्स वालों के लिए पीएमवीएम है नहीं, तो वो लोग उनका भी रेफरेंस वही है। अब अगर मैं न्यू और ओल्ड कोर्स समेट लूं तो बहुत बड़ा पोर्शन हो जाता है और मैंने सब चीज कवर अप किया है। सो आप न्यू हो ओल्ड हो ये तो करना ही है बेयर मिनिमम सेगमेंट वन और टू। सो सेगमेंट थ्री है, उसमें न्यू और ओल्ड में माइनर डिफरेंस है। ओल्ड वालों को capital budgeting, leasing, factoring, dividend policy है, न्यू वालों के लिए ऑल थियरी टॉपिक्स है। सो सेगमेंट नंबर थ्री एनीवेज अपना बाद में है, so don't worry about that. I think अपना पहला मैक्सिमम uh, डेज अपना सेगमेंट वन और टू में ही जाएगा और वही फ्लो में आपको भी पढ़ना है। सो अभी वहां पे इंडेक्स में आपको दिख रहा है mutual funds, portfolio, equity, bond और एमएनए। उसमें मैंने ना बाइफर्केशन किया हुआ है। अभी जनरली मैं क्या करता था, अगर आप मैं आज, आज, आगे आपको बताऊंगा, मैं mutualfunds के एक साथ पच्चीस तीस अलग वैरायटी के सम कराता था। अब वो पहली बार आप करो, मजा भी आएगा पूरा फ्लो में एंड एवरीथिंग, सब वैरायटी, सब नॉलेज आपको मिल जाएगा। मैं इंडस्ट्री में जो लेटेस्ट अपडेट हुआ है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में सेबी की तरफ से, वो सब भी डाला हो। काफी कुछ आपको, अगर आप इलेक्टिव सब्जेक्ट, अगर आपको फाइनेंस में इंटरेस्ट आए और एफएससीएम लो तो उधर भी हेल्प करेगा, सेम चीज। बट प्रॉब्लम क्या हो जाता है, पच्चीस तीस सम मैं एक एक चैप्टर में करूंगा, पोर्टफोलियो में अपना टोटल नहीं, नहीं तो सत्तर अस्सी सम है। अब वो करने में तो यहाँ पे आपको मैं करा भी दूंगा, लेकिन फिर लास्ट डे आपको डेढ़ दिन में sfm करके जाना है, तो तब स्टूडेंट का जनरली डाउट आता है, सर अभी लास्ट डे के लिए कौन सा पढ़ूं। तो इसीलिए मैंने ना बाइफर्केशन किया है, कोर और कॉन्सेप्ट चेकर्स। तो जैसे आप म्यूचुअल फंड का टॉपिक ओपन करोगे सर, तो आप पे आपको हेडिंग दिख रहा है, वहां पे क्वेश्चन जो मैंने रखे कोर प्रॉब्लम्स, ये वो समय जो अपन क्लास में सब लिख के करेंगे, क्योंकि ये मोस्ट रिपीटेटिव सम्स है और ये थोड़े कॉम्प्लिकेटेड सम्स भी है, पास पेपर ओरिएंटेड सम्स भी है। अब इसी से रिलेटेड जहां जहां पे मैं छोटा मोटा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगा, मतलब क्या है पता है सब, फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन नंबर टू देखोगे ना, तो क्वेश्चन नंबर टू कर पाने के लिए मेरे को तीन चार कॉन्सेप्ट आपको बताना, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट, ताकि आप क्वेश्चन नंबर टू जो आपको वहां पे दिख रहा है बेस्ड ऑन फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन, जो इंस्टीट्यूट ने अब तक चार बार पूछ डाला है, और वो सब रिपीटेटिवली इंस्टीट्यूट पूछता है, लेकिन मैं डायरेक्ट वो सब नहीं करा पाऊंगा, उसके पहले आपको छोटा मोटा कॉन्सेप्ट चेकर कराना पड़ेगा, जिससे आपको म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री क्या है पता चले और म्यूचुअल फंड में कैलकुलेशन करने के पीछे का रीजन पता चले। सो, अब उसके लिए अगर आप if you just sum up जो आपको मैंने बीच में आप पेजेस देखोगे तो लास्ट के चार पांच पेजेस के यहाँ पे आपको एक और बीच में पेज मिलेगा mutual funds concept checker करके क्वेश्चंस। अगर आप पोर्टफोलियो के पहले ना पांच छह पेजेस पहले देखो ना, one two three four five six seventh, लेफ्ट हैंड साइड पे mutual funds concept checker मिलेगा, <coughs> टाइप क्वेश्चंस रहेंगे वहां पे। सो, ये वाला जो क्वेश्चंस है ये अपन प्रैक्टिस के लिए और देखने के लिए, रेफरेंस के लिए, these are quite easy questions जो अपन प्रैक्टिस के लिए कर भी सकते हैं। अब ये सब क्वेश्चंस प्लस इसके अंदर है ना, बीच में कहीं पे भी अगर आप देखोगे, जैसे आपका mutualfunds, वापस आगे आगे आ जाओ, mutualfunds में आपको स्टार्टिंग में मेरे नोट्स में दिखेगा, वहां पे मैंने म्यूचुअल फंड का इंडेक्स रखा हुआ है, फिर म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के बारे में थियरी है जहां पे मैं आपको म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री कैसे काम करता है, और उसके बाद जो पहला सम आपको दिख रहा रहेगा कैलकुलेशन ऑफ NAV, वहां पे एग्जाम्पल 1, सामने एग्जाम्पल 2, ऐसा सब दिखेगा। So sir there are 3 categories of sum that I have put, 3 different categories. Now why I will explain you all over the period. एक है वो concept चेकर जो आपने पीछे देखा, दूसरा है कोर प्रॉब्लम्स, और तीसरा है जो बीच में मैंने अपने बनाए हुए एग्जाम्पल डाले हुए। अब वो एग्जाम्पल और concept चेकर ही अपने को हेल्प करेंगे ताकि अपन वो कोर प्रॉब्लम्स कर पाए। सो आपको भी मेरे साथ में वो जितने भी कोर प्रॉब्लम्स है ना, अपना मकसद ये है कि ये जितने भी कोर प्रॉब्लम्स है सब मेरे को आ जाने चाहिए, ताकि अपना म्यूचुअल फंड का टॉपिक उसी तरीके से पोर्टफोलियो और equity का, बॉन्ड का जो वैरायटी है सब कवर अप हो जाए। अब इसके लिए वो concept चेकर्स और वो एग्जाम्पल जो मैंने वहां पे क्रिएट किए हुए वो अपने को हेल्प करेंगे। So that will be the flow. तो मैं काफी सारा आपको ना जिगजैग लेकर जाऊंगा, concept चेकर पढ़ाऊंगा, उसका concept समझने के बाद मैं आपको बोलूंगा चलो अभी कोर वाला प्रॉब्लम करते हैं, तो अपन सब कोर वाला प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, राइट एवरीवन। बीच में बहुत सारा कैलकुलेशन टेक्निक है जो शायद आपको आता रहे नहीं आता रहे, मैं उसमें अपडेट कराऊंगा। और बीच में अपना एक सेशन होने वाला है exclusively time value of money के लिए, जहां पे खास करके जब अपन bonds या एमएनए पे जाएंगे तब टाइम वैल्यू ऑफ मनी का बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगा। तब वहां पे आपको जितना भी कैलकुलेशन रिलेटेड इशू है वहां पे अपन एड्रेस करेंगे ताकि क्लास में बैठे हुए किसी को भी कैलकुलेशन इश्यूज ना हो। सो अपन एक्सक्लूसिवली वहां पे डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक सीखने वाले हैं कैलकुलेशन का। बट ओवर द पीरियड अभी जो अपन करने वाले हैं यहाँ पे कैलकुलेशन इश्यूज छोटा मोटा अगर आएगा तो भी I address, I help you all with a new technique and all that, right? ठीक है, चलो so let's start with mutual funds. And मैं कोई भी टॉपिक स्टार्ट करूं उसके पहले, uh, मैं जनरली इंडस्ट्री के बारे में बताता हूं, but over and all about that मैंने ये पूरे sfm को 3 सेगमेंट में बाइफर्केट किया है। उसमें से सेगमेंट 1 जो अभी आप देख रहे हो सर, वो सेगमेंट 1 का मैंने वहां पे नाम रखा हुआ है capital markets. If you see आपको वहां पे मिलेगा सेगमेंट 1 कैपिटल मार्केट्स। हाँ, अब सेगमेंट 1 में कैपिटल मार्केट्स अगर आप वहां पे देखोगे तो मैंने कैपिटल मार्केट्स में टॉपिक रखा है आपको वहां पे mutual funds, portfolio, security analysis, equity valuation, security analysis, bond valuation, mergers and acquisition और टाइम वैल्यू ऑफ मनी। हालांकि ये कोई ऑफिशियल टॉपिक नहीं है अपने सिलेबस में, बट मेरे हिसाब से टाइम वैल्यू ऑफ मनी सबसे क्रूशियल है।
अब इसको मैंने सेगमेंट 1 में बाइफर्केट करने के पीछे का reason, because this is entirely related to capital markets. All those people who are keen on, you know, getting into finance industry or getting into investment banking, this is that particular segment. ये सेगमेंट 1 जानना जरूरी। और दूसरा कारण ये सब टॉपिक्स रखने का, ये आपके इंस्टीट्यूट में ये फ्लो नहीं है, इंस्टीट्यूट में थोड़ा रैंडम है, mutualfunds किधर और है, पोर्टफोलियो किधर और है, बट ये क्यों? क्योंकि सर ये सबका कनेक्शन है। आप mutualfunds करोगे तो पोर्टफोलियो कर पाओगे, पोर्टफोलियो करोगे तो equity कर पाओगे, equity और बॉन्ड और एमएनए कर पाओगे। सो ये ऑल इन अ फ्लो है। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि 40 टू 50% आपका पोर्शन ये वाले सेगमेंट से आने वाला है, नहीं नहीं तो आपको 200 से 300 फॉर्मूलाज है ये पर्टिकुलर सेगमेंट में। सब फॉर्मूला अपन कवर अप करेंगे विद कॉन्सेप्ट, आपको याद भी रह जाएगा और मैं हर एक टॉपिक के बाद फॉर्मूला का रिवीजन भी करूंगा। हाँ, लेकिन अभी अगर आप मेरे को पूछोगे कि सर mutualfunds कितने मार्क के लिए आता है, पोर्टफोलियो कितने मार्क के लिए, equity, कोई भरोसा नहीं। The trend of institute is that there is no trend. So there has been exam जहां पे 24 मार्क के लिए भी म्यूचुअल फंड पूछा है और 5 मार्क के लिए भी पूछा है। देयर हैज बीन एग्जाम जो पोर्टफोलियो जो स्टूडेंट को one of the complicated topic लगता है वो 25 से 30 मार्क के लिए भी पूछा है और 0 के लिए भी पूछा है, पूछा ही नहीं, ऐसा भी किया। equity, equity और bonds, equity और बॉन्ड का मिनिमम एक सम तो आता ही है। equity के केस में क्या होता है सर? equity के केस में या तो equity वैल्यूएशन का अलग से वो लोग टॉपिक में अपने को क्वेश्चन पूछते हैं या मर्जर्स एंड एक्विजिशन में अपने को equity वैल्यूएशन करना ही पड़ता है बाय डिफॉल्ट, तो लोग एमएनए के दो दस दस मार्क के सम डाल देते हैं। सो, अगर आप मुझे पूछोगे ओवरऑल सर इंडिविजुअली क्या आता है टॉपिक वाइज, कोई भरोसा नहीं, लेकिन ये पूरा सेगमेंट की अगर आप बात करोगे तो मिनिमम 40 टू 50 परसेंटेज ये सेगमेंट से आता है। सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स जनरली डरता फॉरेक्स डेरिवेटिव से है, बट मेरा ये कहना है कि स्कोरिंग ये है और इसमें स्कोरिंग के सामने डिसएडवांटेज ये हो जाता है कि बहुत लेंदी है और बहुत सारा फॉर्मूला है, तो स्टूडेंट थोड़ा प्रेशराइज्ड होता है। क्यों? क्योंकि वो फ्लो में नहीं पड़ता है। और खास करके टॉपिक में लाइक पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, जहाँ पे स्टूडेंट को लगता है कि बहुत सारा मैथमेटिक्स है बट वो मैथमेटिक्स नहीं है, और जो थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स है अपन कॉन्सेप्चुअली करेंगे, right. So this is gonna be the flow. और अभी ये फ्लो में अपन सबसे पहले शुरुआत करेंगे अपना म्यूचुअल फंड से। Everyone come to mutual funds. और mutualfunds में आप आने वाले हो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के बारे में। सो एवरीवन आपके पेज पे mutual fund industry, okay. So, uh, आपने आजकल बहुत ज्यादा ऐड सुना तो रहेगा ही, क्या वो तो disclosure, mutual fund investment are subject to market risk, please read the offer document carefully before investing, बहुत बहुत फास्ट बोलता था। अभी सभी ने उसको बोल दिया स्लो बोलो, तो अभी वो बहुत स्लोली बोलते हैं, investment are subject to market risk, please read the scheme information document carefully before investing. ये एक चीज तो है ही म्यूचुअल फंड के बारे में, ज्यादातर लोग को उसका डिस्क्लोजर बहुत ज्यादा पता है। लेकिन दूसरा चीज अभी अगर आप आजकल नोटिस करोगे बहुत ज्यादा ऐड आ रहा है mutualfundssahihe, देखिए आप वो पंच लाइन, Thanks to that punchline वो म्यूचुअल फंड जो आज has reached to a total investment, अगर मैं बात करूं इंडिया में टोटल म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट कितना है एज ऑफ डेट, तो वहां पे मैंने मेंशन किया मार्च 2018 का, बट म्यूचुअल फंड का जो रिपोर्टिंग होता है, म्यूचुअल फंड में जितनी भी म्यूचुअल फंड कंपनीज रहती है, जितनी भी म्यूचुअल फंड कंपनीज रहती है, उनको हर क्वार्टरली और हर रादर मंथली और फिर क्वार्टरली म्यूचुअल फंड का इंडस्ट्री का अपडेट देना पड़ता है। किसको? किसको? कैपिटल मार्केट में अपना माई बाप कौन है? सेबी। सेबी को रिपोर्टिंग देना पड़ता है कि इंडस्ट्री में आपका बिजनेस कितना बढ़ा, गिरा, व्हाटएवर। सो एज ऑफ डेट अगर मैं बात करूं आज के महीने में, तो रिसेंट जो क्वार्टर था दिसंबर 2018 का, उसके हिसाब से mutual fund in India there are around 42 active asset management company. जरा दिख रहा है वहां पे पब्लिक आपको? एज ऑफ डेट वहां पे मार्च 2018 लिखा है मैंने, आप चाहिए तो आप उसको अपडेट कर सकते हो। दिसंबर 2018 के डेट पे there are 42 asset management companies. Asset management company, asset management company वो कंपनी होती है जो म्यूचुअल फंड का बिजनेस मैनेज करते हैं। There are 42 asset management companies in India managing assets. Managing assets में मैंने क्या लिखा है? AUM। Now AUM को ही अपन क्या बोलते हैं sir? Asset under management, AUM। ऐसे शॉर्ट शॉर्ट जार्गन्स आते रहेंगे जो आपको यूज टू हो जाना है अभी। AUM, तो AUM का मतलब क्या कि आज म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री इंडिया में कितना फंड मैनेज करता है। तो ये 42 एसेट मैनेजमेंट कंपनीज मिलके वहां पे मैंने लिखा है मार्च 2018 के हिसाब से 23 लाख करोड़। अभी रिसेंट जो इंफॉर्मेशन आया उसके हिसाब से we are managing 25 lakh crore. Now when I said 25 lakh, पांच जीरो और करोड़ का सात जीरो, बारह zero, which is equal to, अगर मैं उसको टर्म में लिखूं, इट इज 25 ट्रिलियन रुपीस। 25 लाख करोड़ का business Indian mutual fund industry आज मैनेज कर रही है। Small amount, big amount, what do you think? Small और big? Huge amount, right? Huge amount. So do you think we are doing sufficient investment in mutual funds? Are we? Yes or not? मैं आपको कुछ और फिगर्स बताता हूं। There are 10 lakh, 10 lakh SIP monthly. मतलब SIP, SIP सुना आप? सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, जो आप रिकरिंग डिपॉजिट करते हो, ये अपना सिलेबस में आगे आएगा, तब मैं SIP डिस्कशन करूंगा। तो जो मंथली म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, 10 लाख SIP है, एवरी ईयर दस, एवरी मंथ 10 लाख SIP जा रहा है। और अगर उसके अंदर मैं बात करूं तो म्यूचुअल फंड जो एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, 6700 करोड़ मंथली कलेक्शन है उनका, 6700 करोड़ का मंथली कलेक्शन। और अगर मैं आगे बात करूं तो there are 8 crore accounts, 8 crore accounts जिसको हम लोग म्यूचुअल फंड में बोलते हैं फोलियोज।
डिफरेंट अकाउंट मतलब समझो आज मेरा फैमिली है, मेरे फैमिली में mother father, my brother and myself and my wife, पांच जन के अकाउंट हो गए तो फाइव फोलियोस। सो आज म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में आठ करोड़ फोलियोज है as of date. Good number, bad number, everyone, right? But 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 ये सब के पीछे जो कारण है, जो लास्ट दो साल में ये सबसे बड़ा सर्ज है ना, लास्ट दो साल में हुआ है। दो साल में हुआ है मतलब सर अगर मैं जब मैं इंडस्ट्री में एंटर हुआ था दो हज़ार आठ की मैं बात करूं तो दो हज़ार आठ में म्यूचुअल फंड में एयूएम था पांच लाख करोड़ दो हज़ार आठ में, और आज अभी अपन दो हज़ार अठारह जो अपना लास्ट ईयर खत्म हुआ उसके हिसाब से मैंने अभी आपको एयूएम कितना बोला, पच्चीस lakh crore. It's a jump of five fold in ten years, a very healthy jump, right? And as per the recent report it is said that दो हज़ार पच्चीस में Indian mutual fund business will hit one hundred thousand lakh crore. एक लाख करोड़ का बिजनेस जो है अपना हिट हो जाएगा, सौ lakh crore rather. That's from year आने वाले सात साल में four times more jump. It's a very healthy jump. अब जो ये लास्ट दो तीन साल में सर जो है ना, उसके पीछे इंडस्ट्री बोलता है दो बड़े कारण है। एक तो कि सबका ब्लैक मनी बंद हो गया, तो डिमोनेटाइजेशन एक बहुत बड़ा कारण है जिसके लिए लोगों ने पहले इधर उधर इन्वेस्टमेंट करता था रियल एसेट्स में। रियल एसेट्स मतलब gold और रियल एस्टेट, फिजिकल एसेट्स में इन्वेस्टमेंट करता था। वहां पे ग्रेजुअली इन्वेस्टमेंट कम होके जा रहा है सब equity मार्केट में। equity मार्केट में, हाँ ये बात अलग है, आप बोलोगे सर मार्केट किधर ऊपर जा रहा है, मार्केट तो नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, राइट? मार्केट तो कोई ऊपर नीचे बहुत ज्यादा वोलेटाइल हो रहा है, लेकिन there has been huge surge in investment ever since that day of demonetisation. बहुत ज्यादा, सिर्फ सिर्फ म्यूचुअल funds में नहीं, जितने भी फाइनेंशियल सेविंग्स है, जितने भी ऑफिशियल फाइनेंशियल सेविंग्स है, वो सब में इन्वेस्टमेंट बढ़ा है। फिर वो इंश्योरेंस हो, म्यूचुअल फंड हो, सब जगह। So that has been one of the reason. Plus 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 a lot of awareness through that mutual fund सही है, देख रहे हो ना आप वहां पे, उसमें आ, वो लोग अपने को दुनिया भर का नॉलेज दे रहे हैं कि क्या करने का, म्यूचुअल फंड में डालने का, नहीं डालने का, और रुकने का लॉन्ग टर्म के लिए। ये जो उनका कैंपेन रन हुआ है, that has brought huge investment returns, uh, not returns, huge investment in the market. So that campaign is a super hit. But all this said and done, the problem that we in India face is that sir, mutual fund में इतना सब बोलने के बावजूद एक चीज होता है कि आपका AUM, asset under management, GDP का कितना प्रतिशत है, how much is that of GDP? So it is said that आज इंडिया में AUM to GDP is around ten to eleven percent. ten to eleven percent. यही अगर मैं सर यूएसए की बात करूं तो it is hundred percent plus.
मतलब क्या आप बता सकते हो इसका मतलब क्या? What does it mean? France की बात मैं करूँ तो फ्रांस में 76% है। अगर मैं बात करूँ कनाडा की, कनाडा की तो कनाडा में it is latest date के हिसाब से 65% है। फिर ब्राजील जो अपने जैसा इमर्जिंग नेशन है उधर 59% के आसपास है। मतलब मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ कि ये सब कंट्रीज अपने जीडीपी का सब्सटैंशियल परसेंट, मतलब जीडीपी का उनका जाता है किधर, mutualfunds में, लेकिन अपना इंडस्ट्री, अपना इंडियन मार्केट सिर्फ 11%। मतलब it's such a huge opportunity, there is so much of scope for penetration. Mutual fund में अभी जो ये लेवल पे है इससे और 5 गुना 10 गुना बढ़ सकता है, क्योंकि अभी तक as per the global trend, global trend is 60% of the GDP mutual fund में जाता है। 60%, अपन तो 60% से और 5-6 गुना दूर है। मतलब, मतलब सोचो सर इंडस्ट्री में कितना बड़ा अपॉर्चुनिटी खड़ा है। और as of date mutual fund में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट किधर से आता है? सिर्फ मेट्रो से। और वो मेट्रो में भी, अ, आपको जान के खुशी होगी कि सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट आता है मुंबई से, maximum investment, then followed by Delhi, Bangalore and all other, uh, you know, cities. Mumbai is the hub for mutual fund investment. Now, this is as much as proud feeling for us, it's a worry for the industry कि म्यूचुअल फंड घर घर तक जाता क्यों नहीं, इसीलिए they've started awareness and all. Now I see as a potential कि इतना बड़ा पोटेंशियल इंडस्ट्री में, तो let us understand कि ये इतना बड़ा इंडस्ट्री जो अपने को लग रहा है 25 लाख करोड़ है और इधर से और 5-6 टाइम्स जा सकता है, तो सर मार्केट कितना ऊपर जा सकता है इधर से? ये सब पैसा जाता है स्टॉक मार्केट में। सो अगर स्टॉक मार्केट में इतना पैसा जाके इतना जो लोएस्ट लेवल पे अपन और जाके भी अगर मार्केट ये लेवल पे, तो इससे 5-6 टाइम्स मार्केट भी बढ़ने का पोटेंशियल है। नो वंडर इंडस्ट्री और अलॉन्ग विद that अपने इंस्टीट्यूट का भी फोकस है कि mutualfunds सिर्फ एक टॉपिक ना रह जाए, but that becomes an important system for all of us. So now that's the reason why we, we, we begin with mutual fund and try to understand how the industry works. एक बार अपन जरा आने वाला अपन थोड़ा टाइम इंडस्ट्री पे डालते हैं कि इंडस्ट्री कैसे काम करता है। इसमें मैं जो भी थियरी पढ़ा रहा हूँ सिर्फ ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, वो सब आपके लिए एग्जाम रेलेवेंट है। सो एग्जाम में म्यूचुअल फंड का जो जो थियरी रेलेवेंट है वो सब मैं डिस्कशन कर रहा हूँ। इसके दौरान बीच में सेबी का कुछ अपडेट है, कुछ नया, अ, उन्होंने, अ, डिस्क्लोजर लाया है, वो सब मैं डिस्कशन करूँगा and then will hit on the sum. So once we understand the industry, जैसे आपने छोटा छोटा अभी, अ, मेरे वहाँ से वर्ड सुना, क्या वो मैंने पहले डिस्क्लोजर में क्या बोला, mutual fund industry are subject to market risk, please read the, this is this scheme information document, उसको एसआईडी बोलते हैं।
फिर मैंने बोला म्यूचुअल फंड में बिजनेस कितना है, एयूएम। ऐसा छोटा छोटा वर्ड मैं यूज करूँगा, वो सब वर्ड अपने को क्वेश्चन पढ़ने में और समझने में काम लगेगा, राइट एवरीवन। बहुत बार क्या होता है स्टूडेंट को क्वेश्चन ही नहीं समझता, उसको मैथमेटिक्स ही लगता है क्योंकि वो इंडस्ट्री ही नहीं जानता इंडस्ट्री काम कैसे करता है। So that's where we'll first understand how the mutual fund industry works. उसके रिगार्डिंग जो आपके सिलेबस में इंपॉर्टेंट थियरी, वो सब थियरी मैं इन बिटवीन आपको साथ में साथ में करा रहा हूँ, राइट। चलो everyone, let's come to mutual fund industry. और अपन पहले पढ़ते हैं what is the mutual fund industry. Everyone आगे सब लोग वो पेज पे? हाँ मैडम आपका नाम क्या है, मैं भूल गया। हाँ पढ़ो ना, वो क्या लिखा है म्यूचुअल फंड। हाँ पहला page, formed as a, everyone क्या फॉर्म्ड एज अ ट्रस्ट। क्यों ट्रस्ट सर? क्योंकि पब्लिक पैसा है। It is just not a corporate entity, it is formed legally as a trust in India. Why? Because वो अपना पैसा नहीं लगा रहा है, मतलब खुद का पैसा नहीं लगा रहा है, आम आदमी का पैसा लगा रहा है। So it is formed as a trust. क्या करता है सर ये ट्रस्ट? क्या करेगा? पब्लिक से पैसा लेगा और ये पैसे का क्या करेगा? ये पैसे का फाइनेंशियल सिक्योरिटी में पैसा डाल देगा। उधर से क्या होगा सर? उधर से जो भी रिटर्न्स आएगा वो क्या करेगा? वो आपको और मेरे को वापस पास बैक कर देगा फ्री में। बीच में अपना कुछ कमीशन के बदले अपन यहाँ पे बेटर वर्ड यूज करेंगे, बीच में अपना कुछ फी, कुछ अपना फी लेगा, वो फी का भी नाम है एक्सपेंस रेशियो जैसे कि कुछ बोलते हैं, डोंट वरी अपन आगे आएगा। तो अपना कुछ फी रखेगा और फी रखने के बाद अपने को पैसा पास बैक कर देगा। सो म्यूचुअल फंड क्या है पता है? मेरे और स्टॉक मार्केट के बीच में जरिया है। बहुत सारे लोग बोलते हैं मुझे म्यूचुअल फंड में पैसा डालना है। मैं उनको बोलता हूँ we are not putting in mutual fund, we are putting through mutual funds. Where, where next slide पे देखूँगा मैं stocks, bonds, कमोडिटीज, ये सब जगह पे जो अपन क्लासिफिकेशन में देखेंगे कि म्यूचुअल फंड पैसा किधर किधर डालता है। सो अभी म्यूचुअल फंड क्या है? ट्रस्ट। क्यों ट्रस्ट है? क्योंकि पब्लिक का पैसा मैनेज करता है। हाँ अभी सर ये ट्रस्ट के अंदर जो लोग भी पैसा डालने वाले हैं वो लोग को भी पता रहेगा ना ये पैसा किधर जा रहा है। अब अगर मेरे को चाहिए कि मेरा पैसा equity मार्केट में ना जाए तो मेरे को तो कोई फोर्स तो नहीं कर सकता कि तू ये म्यूचुअल फंड में डाल। तो हर एक इंसान का जो भी अपना ऑब्जेक्टिव रहता है, हर एक ऑब्जेक्टिव का अपना अपना अलग अलग म्यूचुअल फंड स्कीम रहता है। आप जो स्कीम के साथ सहमत हो वो स्कीम में डाल दो। सो म्यूचुअल फंड क्या करता है? पब्लिक का पैसा पूल करता है, पूल करता है किनका पैसा? जिनका एक कॉमन ऑब्जेक्टिव है। नाम के अंदर ही मीनिंग है म्यूचुअल फंड। आपका और मेरा सहमति हो तो, तो क्या लिखा है आगे madam? Of investors sharing a common objective और गोल। और आगे क्या लिखा है मैंने? This pooled savings by the mutual fund companies is further invested into various financial instruments. Financial instruments या फाइनेंशियल सिक्योरिटी, जहाँ से आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट या फाइनेंशियल सिक्योरिटी वैसी जगह रहती है जहाँ पे आप पैसा डालो और रिटर्न मिले, वही तो अपना ऑब्जेक्टिव है। तो वेरियस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट और सिक्योरिटीज लाइक क्या लिखा है आगे?
Equity, equity, debt और cash. Now when I से कैश मतलब रोकड़ा नहीं, अपने फाइनेंशियल सेक्टर में कैश, कैश मतलब कैश एंड इक्विवेलेंट, सुना रहेगा आपने ये नाम, cash and equivalent is in savings, और उसका बेटर वर्जन है liquid funds. Liquid funds या सेविंग्स में आप पैसा डालते हो, मतलब ये वो पैसा है, शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स बोलते हैं हम लोग, ये वो पैसा है जो आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हो इजीली। सो यहाँ पे कैश का, अपने पूरे फाइनेंशियल मार्केट में कैश का मीनिंग एक ही है, क्या है? It's in short term instruments, जहाँ पे आप इजीली लिक्विडेट कर रहा हो, इसका अपने रोकड़े से कोई लेना देना नहीं। तो कहाँ कहाँ पे पैसा डालता है म्यूचुअल फंड? Equity, डेट या कैश में, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स। अब वहाँ पे आगे क्या लिखा मैंने, mutual fund offers an opportunity to invest in a very very important thing जो मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ वो क्या है, डाइवर्सिफाइड। ये डाइवर्सिफिकेशन के ऊपर अपना पूरा नेक्स्ट टॉपिक है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, कि डाइवर्सिफिकेशन है क्या। आपने और मैंने नाम सुना है, पढ़ा है, सब चीज बराबर है, बट ये डाइवर्सिफिकेशन होता क्या? So mutual fund offers an opportunity to invest in a diversified portfolio which is managed professionally. Professionally मतलब कौन मैनेज करेगा? मैं मैनेज करूँगा? नहीं। कौन? एक फंड मैनेजर। फंड मैनेजर कौन होता है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होती है, उसका एक्सपीरियंस, ये सब अपने को पता रहेगा। पता रहेगा डालने से पहले? रहना चाहिए पता, यस पता रहेगा। हाँ, क्या आप अगर समझो शेर खान में पैसा डालते हो या मोतीलाल ओसवाल में पैसा देते हो, क्या आपको पता है आपका पैसा एग्जैक्टली कौन मैनेज कर रहा है? उसका हिस्ट्री ज्योग्राफी पता है आपको? पता है एग्जैक्ट पता है? क्या रिटर्न में लिखा है? नहीं। लेकिन म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में सबसे बड़ा एडवांटेज है ट्रांसपेरेंसी। तो ये जो स्कीम इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट है ना, स्कीम इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट एसआईडी, वो है ऑफर डॉक्यूमेंट, प्रोस्पेक्टस जैसा, जिसके अंदर लिखा रहेगा कौन फंड मैनेजर है, उसका एक्सपीरियंस क्या है, उसने फंड पास्ट में कैसे मैनेज किया हुआ है, उसका क्वालिफिकेशन क्या है, सब। सो, ऐसे लोग जिनको, जिन्होंने इंडस्ट्री में 15-20 साल बिताया रहेगा, 10-12 साल बिताया रहेगा इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में, वैल्यूएशन में, रिसर्च में, वो लोग अपना फंड मैनेज करने वाले हैं। सो, क्या लिखा है मैंने वहाँ पे? वहाँ पे लिखा है diversified portfolio which is manage professionally at an effectively lower cost. When I say effectively lower cost, lower cost, that's gonna be one of the biggest advantage mutual fund, क्योंकि म्यूचुअल फंड बना किसके लिए? आम आदमी के लिए, एचएनआई के लिए नहीं। HNI, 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 high net worth individual. कौन है इंडिया में कोई फेमस एचएनआई लोग? ये जो बिग कॉर्पोरेट्स वाले हैं अपने फाइनेंशियल मार्केट में। दो एचएनआई के बारे में मैं बार-बार डिस्कशन करूँगा। एक इंडियन एचएनआई equity मार्केट का, जिसको equity मार्केट गुरु बोलते हैं, और दूसरा फॉरेन। किसकी बात कर रहा हूँ मैं? एनीबॉडी, समबडी? राकेश झुनझुनवाला और वॉरेन बफे।
ये दो लोग के बारे में, इसके अलावा भी राकेश झुनझुनवाला और वॉरेन बफे के अलावा वाले भी बहुत सारे बड़े इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने मार्केट से बहुत पैसा बनाया है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मार्केट में बहुत पैसा गंवाया है। उन सब के बारे में मैं नाम वगैरह डिस्कशन करूंगा, आपको पता होगा नहीं पता होगा, आपको ओवर द पीरियड पता चल जाएगा। सो ये सर एचएनआई क्लाइंट्स वालों के लिए म्यूचुअल फंड नहीं है, वो खुद इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वो अपना खुद का फंड मैनेजर हायर कर सकते हैं। मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है। मेरे लिए दस बारह पंद्रह साल का जो इन्वेस्टमेंट बैंकर है जिसका ईयरली पैकेज ही दो तीन खोखा होगा, चार पांच करोड़ होगा, और मेरा पोर्टफोलियो ठहरा लाख दो लाख रुपए का, मेरे लिए तो अफोर्डेबल नहीं है ना। तो मेरे जैसे ऐसे लोगों के लिए जो दो कारण, सबसे पहले डायरेक्ट नॉलेज या टाइम ना होने की वजह से डायरेक्ट मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, और दूसरा अफोर्ड नहीं कर सकते किसी का सर्विस, मेरे जैसे आम आदमी लोगों के लिए बनाए mutual funds. राइट एवरीवन, ठीक है। हाँ, अब क्या लिखा मैंने, वही अभी जो अपन ने रिपीट किया, एज ऑफ डेट that is 2018 लिख सकते हो आप। There are around 42 active asset management companies. जब मैं एक्टिव लिखता हूँ, एक्टिव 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 क्यों लिखता हूँ पता है? हाँ, जो मैंने जब इंडस्ट्री शुरू, इंडस्ट्री में काम शुरू किया था दो हज़ार सात आठ के आसपास, और तब से लेके अब तक म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में बहुत बड़ा जिगजैग हो गया। बहुत सारे फंड आए हैं, बंद हो गए हैं, नए फंड आए हैं और उन्होंने बेच दिया है किसी को अपना स्टेक, मर्ज हो गया है, कंपनी का नाम चेंज हो गया, ऐसा बहुत कुछ हुआ है। बट जहां तक मैं जानता हूं लास्ट 10 साल में 5 AMCs है जो कंसिस्टेंटली ग्रो कर रहा है और कंसिस्टेंटली टॉप 5 पे। तो एज ऑफ दिसंबर 2018 भी जो टॉप 5 AMC है वो यही है इंडिया में। AMC, AMC by the way asset management companies. So there are 42 active asset management companies which are managing around 23 lakh crore लिखा है, आप 25 लाख करोड़ लिख सकते हो दिसंबर तक में, मैनेजिंग मोर देन 2000 स्कीम्स। जब मैं 2000 स्कीम बोलता हूं, 2000 स्कीम मतलब 2000 different variety of mutual funds है। ये 42 म्यूचुअल फंड कंपनी ने 2000 डिफरेंट स्कीम निकाला, अलग अलग फ्लेवर वाला। क्या क्या है वो अलग अलग स्कीम, वो मैं आगे बताऊंगा। 2000 different schemes of 1.05 crore total number of folios, जो आज 8 करोड़ तक का फोलियो पहुंच गया है, with approximately 2 crore plus SIP account. जब, जब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं, एवरी मंथ 10 लाख SIP ऐड हो रहा है, आज तक 2 करोड़ से ज्यादा SIP हो गया। अब यहाँ पे इंडिया में अगर मैं बात करूं तो एज ऑफ 2017-18 टॉप 5 AMC है, जिसमें ICICI, HDFC, Reliance, Aditya Birla Sun Life और SBI, ये 5 सबसे बड़े म्यूचुअल फंड मैनेजमेंट कंपनीज है, AMCs। अगर आप मुझे पूछोगे दिसंबर 2008 के बेसिस पे आज आईसीआईसीआई म्यूचुअल फंड अकेला इंडिया में कितना मैनेज करता है, तो it manages 3.08 lakh crore.
2016 तक नंबर वन पे था एचडीएफसी, उसके बाद आईसीआईसीआई दो साल तक बड़ा हो गया। दिसंबर क्वार्टर आफ्टर टू इयर्स एचडीएफसी ने जंप मारा वापस और आज एचडीएफसी के पास अराउंड 3.35 लाख करोड़ है। रिलायंस के अभी रिलायंस थर्ड के बदले पीछे चले गया है, रिलायंस के दिन खराब चल रहे हैं। रिलायंस ये कौन सा वाला रिलायंस है, मुकेश भाई का या अनिल भाई का? मुकेश भाई को क्या प्रॉब्लम हुआ है? उनका तो शादी में खर्चे देखे आप। अनिल भाई की हालत खराब है, आप देखे कि नहीं सुबह का न्यूज, बैंक्रप्सी फाइल कर दिया, राइट। सो अनिल भाई का है ये रिलायंस म्यूचुअल फंड, इसकी हालत वैसे भी खराब है और इसीलिए वो थर्ड से अभी फिफ्थ पे चले गया है। तो आज रिलायंस इंडस्ट्रीज मैनेज कर रहा है, Reliance sorry not industries, Reliance mutual fund 2.36 lakh crore manage करता है। एसबीआई उससे आगे निकल चुका है, एसबीआई 2.64 लाख करोड़ कर रहा है मैनेज, और Aditya Birla Sun Life is fast moving forward to 2.4 lakh crore. कोई आपको फिगर विगर बोलने नहीं वाला है, एग्जाम में लिखो, टेंशन मत लो ये सब चीज का, ये सब मैं आपको सिर्फ फिगर बता रहा हूँ कितना बड़ा बड़ा इंडस्ट्री है। ये फिगर से आपको पता चलना चाहिए these guys are managing so much of funds. Now when I say ICICI mutual fund, और जब मैं बोलता हूँ यहाँ पे कि एचडीएफसी म्यूचुअल फंड, एचडीएफसी म्यूचुअल फंड यहाँ पे मैनेज कर रहा है, एचडीएफसी म्यूचुअल फंड की जब मैं बात कर रहा हूँ 3.35 लाख करोड़ मैनेज कर रहा है, 3.35 लाख करोड़ मैनेज कर रहा है। इसका मतलब एचडीएफसी म्यूचुअल फंड में जो बंदे लोग हैं, जो फंड मैनेजर है, उसके पास 3.35 लाख करोड़ मैनेज करने का अथॉरिटी है। अब डेफिनेटली वो अकेला फंड मैनेजर नहीं है, वहां पे दूसरे भी फंड मैनेजर्स है, बट जो हेड ऑफ फंड मैनेजर होता है उसको हम लोग बोलते हैं चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, सीआईओ। उसके अंदर आता है कितना, 3.36 lakh crore. It's a huge amount right, but 3.36 या 35 लाख करोड़ को अपन 3.35 ट्रिलियन भी बोलते हैं, लेकिन रुपीस, रुपीस। लेकिन मैंने क्या बोला, इंडिया से बहुत बड़ा मार्केट है यूएस, तो टॉप ग्लोबल टॉप जो 5 एसेट मैनेजमेंट कंपनी है उसमें सबसे पहला और सबसे फेमस अगर कोई म्यूचुअल फंड कंपनी है तो that is Vanguard. उसके बाद BlackRock, UBS, UBS is Swiss bank, जो अपन स्विस बैंक स्विस बैंक बोलते हैं ना, ऐसा करके कोई बैंक ही नहीं बाय the way, Switzerland का बैंक है यूबीएस या Credit Suisse. So UBS, State Street, Fidelity, फिर आप वहां पे नाम लिख सकते हो जेपी, अपने रेफरेंस के लिए जेपी मॉर्गन, पिमको और BNY Mellon, Allianz, Amundi, French company है, जर्मन कंपनी है, ऐसे सब बहुत सारी कंपनीज है। अब उसमें से अगर आप मेरे को वैंगार्ड या ब्लैक रॉक का पूछोगे तो ब्लैक रॉक मैनेज करता है आज 6.4 ट्रिलियन। ये अपना, अ, एचडीएफसी कितना मैनेज करता है, 3.35 ट्रिलियन। ब्लैक रॉक वाला उससे डबल। लेकिन एक छोटा सा चीज, डॉलर, एक डॉलर सत्तर रुपए, एक सौ चालीस टाइम्स बढ़ा है अपने से मार्केट ब्लैक रॉक का। जो इंडियन 42 AMCs मैनेज कर रही है ना पैसा, 25 ट्रिलियन रुपीस, उससे कई गुना ज्यादा सिर्फ एक ये ब्लैक रॉक या वैंगार्ड या यूबीएस मैनेज करता है। That's the size and that is a potential that we have. कौन मैनेज करता है ये? charteredaccountant, CFA, MBA in finance, अपने लिए ही तो बैठा है ये industry. This is what the industry is. अब ये आप फॉरेन वाला amc बोलो या अपना डोमेस्टिक amc बोलो, इन लोग का काम क्या है? इन लोग का काम एक ही है, पास थ्रू स्ट्रक्चर। जब मैं पास थ्रू स्ट्रक्चर बोलता हूं मतलब क्या? मतलब क्या, अगर आप स्ट्रक्चर में देखोगे तो इन्वेस्टर का पैसा पूल करेगा कौन? AMC, फंड मैनेजमेंट कंपनी। वो पैसे को किधर इन्वेस्ट करेगा? सिक्योरिटीज में। सिक्योरिटी मतलब आप नीचे देखोगे तो सर सिक्योरिटी में मतलब क्या, equity में डालेगा, डेट में डालेगा, gold में और दुनिया भर के फाइनेंशियल एसेट में डालेगा। ये जहां पे भी डाल रहा हूं उधर से क्या जनरेट होगा? रिटर्न्स, और वो रिटर्न मैं पास बैक कर दूंगा किसको? वापस इन्वेस्टर को अपना फी भी निकाल के। इसीलिए म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री को बोलते हैं वो लोग पास पास खेलते हैं, पास थ्रू स्ट्रक्चर। पब्लिक का पैसा लिया, मार्केट में डाला, उधर से रिटर्न आया, अपना फी निकाला और वापस दे दिया। Everyone right, this is pass through structure. लेकिन ये पब्लिक का पैसा डालते किधर है उसको हम लोग बोलते हैं classification of mutual funds. So mutual fund में जो आपके सम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वो है दो मेजर क्लासिफिकेशन, एक तो फंक्शनल और दूसरा पोर्टफोलियो। पहले मैं फंक्शनल क्लासिफिकेशन की बात करता हूं जिसमें आता है ओपन एंडेड funds और क्लोज एंडेड funds. नाम के अंदर ही मीनिंग है। Open ended, open ended, open ended funds वो funds है which are open, simple. Open मतलब at any time you can invest and exit, at any time you can enter and exit. So जब कोई कंपनी का आईपीओ आता है, आईपीओ सुने हो आप, पब्लिक आईपीओ, आईपीओ क्या, आईपीओ का full form initial public offering. तो आपको पता है ना कि कोई कंपनी का आईपीओ आता है तो उसके साथ डेट आता है कि ये टाइम में आईपीओ भर लो। फॉर एग्जांपल समझो अभी कोई आईपीओ आया कोई कंपनी का, जैसे डीमार्ट का बहुत फेमस आईपीओ आया था, तो डेट आया, समझो डीमार्ट ने बोला है डेट, आज कौन सा डेट है, आज कौन सा डेट है, आज कौन सा डेट है, हाँ, तो यहाँ पे समझो उन्होंने बोला कि समझो फर्स्ट जनवरी से 2019-20 से आप 5 जनवरी तक फॉर्म भर के हमको दे दो, यह आईपीओ का पीरियड है। इसके अंदर जिनका एप्लीकेशन आया उनका पैसा मैंने डाल दिया मार्केट में। ये जो आईपीओ है, जब फर्स्ट टाइम आप कंपनी के शेयर बाय करके इन्वेस्ट कर रहे हो, जब म्यूचुअल फंड पहली बार अपना आईपीओ निकालता है, म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में उसको अपन आईपीओ ना बोल के उसका नाम है NFO. NFO is new fund offer.
तो न्यू फंड ऑफर में म्यूचुअल फंड AMC भी क्या करेगा, AMC एवरीवन एसेट मैनेजमेंट, वो भी क्या करेगा, वो भी अपने को बोलेगा फर्स्ट जैन फिफ्थ जैन के बीच में का डेट है, आप पैसा डाल दो। तो आप पांच जैन तक फॉर्म भर दिए, समझो छह जनवरी को लिस्टिंग हो गया, अज्यूम करते छह जनवरी को लिस्टिंग हो गया, आपके पास जितने भी शेयर्स या यूनिट्स है आप उसके हकदार हो, आप उसके मालिक हो। लेकिन कब ओपन एंडेड फंड है तो आप छह तारीख को भी इन्वेस्ट कर सकते हो, सात को भी, आठ को भी, नौ को भी, जिंदगी में कभी भी। लेकिन, लेकिन क्लोज एंडेड फंड हुआ तो खत्म, पांच दिन के बाद लॉक। ये एंट्री के time. Similarly close ended fund में एक और रिस्ट्रिक्शन हो सकता है, वो है एग्जिट के time. Close ended fund limited period तक ओपन रहते हैं और लिमिटेड पीरियड बाद ही खुलते हैं। They are like close ended FDs. आप पांच साल पहले निकाल नहीं सकते हो या तीन साल पहले निकाल नहीं सकते हो या छह महीना, नो डाउट ये आपको पहले ही बोल देंगे। कहां पे बोलेंगे ये सब इंफॉर्मेशन? मैंने वर्ड लिखा है कुछ एसआईडी, एसआईडी के स्कीम इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट के अंदर, प्रोस्पेक्टस के अंदर लिखा रहेगा कि हमारा स्कीम पांच साल का है, पांच साल तक लॉक इन है, पांच साल तक पैसा नहीं विड्रॉ कर सकते। किसकी बात कर रहा हूं मैं? Close ended funds. Open ended fund कभी भी एंटर करो, कभी भी एग्जिट करो। क्या लगता है आपको ज्यादातर funds क्या है, ओपन एंडेड या close ended? Most of the funds are open ended, few few any are closed ended funds. Now why am I saying all this thing? अपना सिलेबस बाय डिफॉल्ट, अपना syllabus by default, if nothing mention in the question, they are all कौन सा sums? They are all open ended sums. Close ended का अगर कोई सम आएगा तो इंस्टीट्यूट को अपने को बोलना पड़ेगा कि ये क्लोज एंडेड का सम है और उसका थोड़ा कैलकुलेशन भी आगे जाके आएगा, थोड़ा डिफरेंट है। Everyone, until that time it's all open ended fund. ये तो है स्ट्रक्चर के बारे में, फंक्शनल स्ट्रक्चर कि ओपन एंडेड है या क्लोज एंडेड। लेकिन म्यूचुअल फंड पैसा किधर डालता है? पैसा डालता है वो ऑफकोर्स equity में भी डालता है, डेट में भी डालता है। अब उसमें जो पोर्टफोलियो क्लासिफिकेशन है उसमें मैंने रखा है सबसे पहले equityfunds. क्या दिख रहा है पब्लिक वहां पे आपको equityfunds में? ये पहले तीन दिख रहे हैं आपको, पहले चार इनफैक्ट। क्या दिख रहा है वो एवरीवन? लार्ज कैप, फिर स्मॉल कैप या माइक्रो कैप और मल्टी कैप। वो cap, cap what do you mean by cap? Cap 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 से क्या अब आपको क्या पता चला कैप से? It's market capitalisation. Market capitalisation मतलब पब्लिक मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब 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 आज अगर मैं बोलूं इंडिया का सबसे बड़ा कंपनी, सबसे बड़ा किस चीज में, in terms of what? In terms of value. So आज इंडिया का सबसे बड़ा कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज और सेकंड पे रेस पे कट टू कट है टीसीएस, कभी टीसीएस पहले कभी रिलायंस पहले। तो आज रिलायंस का मार्केट वैल्यूएशन क्या है आज की तारीख में? रिलायंस है सात लाख करोड़ का कंपनी, सेवन लाख करोड़। अब ये कैसे आता है? किसी भी कंपनी का वैल्यूएशन कैसे करते हैं? फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलता समझो रिलायंस के पास सौ शेयर्स है, एक शेयर का वैल्यू हजार रुपए, तो पूरी रिलायंस की वैल्यू एक लाख रुपए हो गई। ये है रिलायंस का market cap. What is market cap then by everyone? Market cap मतलब क्या? मार्केट कैप में क्या बोलूं? Number of shares into current market price. तो मार्केट कैप बोलूं या मार्केट कैपिटलाइजेशन बोलूं या मार्केट वैल्यू बोलूं, एक ही चीज है। सो आज रिलायंस अगर आपको पूरी खरीदनी की है तो कितने की सर? सात लाख करोड़ की रिलायंस इंडस्ट्रीज है। India most valuable company, world's most valuable company, everyone, world's most valuable company cut to cut पे तीन, हर क्वार्टरली चेंज होता है। कौन? Apple, Microsoft and and Amazon. Of course Google, Facebook, तो सब टेक कंपनीज तो है ही, एक्सॉन मोबिल है, ऑयल कंपनी है, ये सब है। अब गूगल का या एप्पल का अगर मैं वैल्यूएशन करूँ तो उनका वैल्यूएशन is 700 billion dollar के आसपास। कैसे आया? Number of shares into current market price. अब, अब जो समझ लो एक एग्जांपल, एनएसई और बीएसई दो एक्सचेंजेस है इंडिया में। अगर बीएसई में मैं बोलता हूँ तकरीबन समझ लो आज 2200 या 2300 शेयर्स लिस्टेड है बीएसई में। उसमें से जो टॉप 100 कंपनीज है, टॉप 100 अभी क्या चीज के बेसिस पे समझाना पब्लिक, क्या चीज के बेसिस पे? Market cap. वो जो टॉप 100 है जिसमें आता है Reliance Industries, TCS, Tata Motors, SBI, Axis, L&T, ICICI, भेल, एनएचपीसी, एनटीपीसी, जो भी आप कंपनीज बोलो, ये सब ज्यादातर कंपनी आप और मैं जानते हैं। ये कंपनी इंडिया की फ्लैगशिप कंपनीज है, मोस्ट वैल्यूएबल कंपनीज है। टॉप 100 कंपनीज को हम लोग इंडस्ट्री में बोलते हैं लार्ज कैप। उसके बाद जो 100-150 कंपनी आती है उसको हम लोग बोलते हैं क्या? Mid cap. और उसके बाद जो समझो 100, 200, 300, 400 कंपनी आती है उसको हम लोग बोलते हैं स्मॉल कैप। और लोएस्ट बॉटम पे अगर कोई है तो हम लोग माइक्रो कैप बोलते हैं। Micro cap are also more of like a startup, emerging companies. अब बहुत सारे ऐसे जन हैं जिनको लार्ज कैप में ही पैसा डालना है। क्यों? क्यों? सेफ, कि भाई लार्ज कैप एस्टैब्लिश कंपनी है, मेरे को रिस्क नहीं लेना है, बराबर। तो उनको लार्ज कैप स्कीम्स है। एचडीएफसी का लार्ज कैप फंड है, आईसीआईसीआई का एक फंड है जिसका नाम है यू, आईसीआईसीआई का फंड का नाम है focus blue chip, blue chip, blue chip, blue chip. आप जब कसिनो में जाओ तो वो जो ब्लू चिप आता है वो सबसे कॉस्टलीस्ट रहता है। कसिनो में गए रहेंगे आप कभी, गोवा वोवा में नहीं गए रहेंगे तो अच्छा है। तो ये भी तो कसिनो ही है अपना स्टॉक मार्केट, इधर अच्छा पैसा मिलता है, नाम भी अच्छा होता है। तो पब्लिक वो जो कसिनो में जो सबसे कॉस्टलीस्ट चिप रहता है वो ब्लू चिप रहता है। तो इसीलिए म्यूचुअल फंड में भी हम लोग जो बोलते हैं आईसीआईसीआई फोकस ब्लू चिप, मतलब ऑल लार्ज कैप stocks. ऐसा आपको जानना जरूरी नहीं है, बट हर एक amc का जो मैंने आपको 42 amc बोला, हर एक का अपना एक लार्ज कैप फंड भी रहता है। किसके लिए? जिन लोगों को लार्ज कैप stocks में डालना है।
कुछ एक इन्वेस्टर बोलते हैं नहीं नहीं मेरे को लार्ज कैप में मजा नहीं आएगा, लार्ज कैप कम रिस्क है लेकिन रिटर्न भी कम देगा। सो कुछ एक इन्वेस्टर क्या बोलेंगे, मेरे को स्मॉल कैप में डालना है, हाई रिस्क हाई रिटर्न। अब आप इन्वेस्टर को ऐसा बोलोगे अरे अरे मत डालो वो गलत है, ऐसा बोलोगे क्या आप? इन्वेस्टर जो बोले वो करने का, उसको स्मॉल कैप चाहिए दे दो। ये बात अलग है कि अपन लोग पूरा पोर्टफोलियो एनालाइज करके उसका सिचुएशन समझ के उसको रिकमेंड करेंगे, बट उसको स्मॉल कैप चाहिए तो will give him small cap. So कुछ एक लार्ज कैप लेते हैं, कुछ स्मॉल कैप लेते हैं, और कुछ एक क्या बोलते हैं मिड कैप ले लेते हैं, ना ज्यादा रिस्क ना कम रिटर्न। अब कोई ऐसे भी है वो क्या बोलते हैं अरे कैप वैप छोड़, बेस्ट कंपनी उठाने का है, और सिर्फ लार्ज कैप और मिड कैप क्यों रखूं, मैं बायस्ड हो जाऊंगा, डाइवर्सिफाई कर देता हूं। उनके लिए है मल्टी कैप या diversified funds. So, so H D F C equity fund है, एसबीआई का कोई डाइवर्सिफाइड फंड उठा लो, या आईसीआईसीआई का कोई डाइवर्सिफाई, या एक्सिस का, कोटक का, सबके अपने अपने मल्टी कैप funds है, डाइवर्सिफाइड फंड है। फ्रैंकलिन टेम्पल्टन का फ्लेक्सी कैप फंड है, फ्लेक्सी मतलब डाइवर्सिफाइड, नाम अलग अलग होगा बट मीनिंग सेम ही है, वो थोड़ा फैंसी रखने के लिए they put a different name. सब कैटेगरी की स्कीम है, 2000 प्लस स्कीम्स है, आपको जो वैरायटी चाहिए सब है। अब कुछ एक इसमें से क्या बोलेंगे, अरे मेरे को तो सेक्टर में इंटरेस्ट है, मेरे को तो लगता है फार्मा सेक्टर बहुत अच्छा करेगा, मेरे को लगता है बैंकिंग सेक्टर बहुत अच्छा करेगा, जितना एनपीए होना था हो गया, जितना बर्बादी होना था बैंक्स का हो गया, अभी बेटर है। कोई बोलेगा नहीं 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 इंडिया को ग्रो करना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर को ग्रो करना पड़ेगा, मेरे को इंफ्रास्ट्रक्चर में ही डालना है, मेरे को एल एंड टी में ही डालने का है, मेरे को भेल में ही डालने का है, मेरे को टेलीकॉम कंपनीज में ही डालने का है। तो जिनको सेक्टर फ्लेवर चाहिए उनके लिए सेक्टोरल funds है, जैसे रिलायंस का फार्मा फंड है, रिलायंस का फार्मा फंड है, अ, फिर समझो एसबीआई का एक IT fund है, वो क्या करेगा, सिर्फ IT companies के स्टॉक में डालेगा। तो हर एक फ्लेवर का, रिलायंस का बैंकिंग फंड भी है, तो हर एक फ्लेवर का सेक्टोरल फंड भी रहता है, जैसा इन्वेस्टर को चॉइस, सेक्टोरल बोलो या थीम बोलो। कुछ लोगों को ऐसे कंपनीज में डालना है जो रेगुलरली डिविडेंड पे करती है, जैसे PSU companies, NTPC, NHPC, Coal India, Moil India, ये सब कंपनी क्या करते हैं, रेगुलरली डिविडेंड पे करती है। तो कुछ लोगों को ऐसे ही स्टॉक पसंद है, उनके लिए भी एक फंड है डिविडेंड यील्ड funds. ये क्या करेगा, ये आपसे पैसा लेके वो सब कंपनी में डालेगा जो रेगुलरली डिविडेंड पे करते हैं। सो उनके लिए भी है। बाकी आपको तो पता है आप क्या करते हो, ये मार्च एंडिंग पे एटीसी के लिए दुनिया भर के आपके पास ऑप्शन है, उसमें से एक ELSS, equity linked saving schemes. कुछ एक लोग क्या करते हैं, जब उनको लगता है मार्केट बहुत ऊपर जा रहा है तो उनको लगता है अरे गिरेगा, और कुछ लोग क्या उल्टा सोचते हैं कि मार्केट जब गिर रहा है तो क्या बोलते हैं बढ़ेगा, अभी डालने जैसा है। तो ऐसा थीम वाला भी म्यूचुअल फंड है कि जब मार्केट से उल्टा करे, मतलब जब मार्केट बढ़ रहा है तो बेच दे और मार्केट गिर रहा है तो खरीदे। ऐसा फंड मैनेजर्स भी होते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं कॉन्ट्रा, जो ऑपोजिट व्यू वाले रहते हैं। At times they make money, at times they lose money. तो ऐसे थीम वाले भी funds है।
equity में दुनिया भर का ऑप्शन है, आपको जो वैरायटी चाहिए दुनिया भर के ऑप्शंस। अब जैसा ये सिर्फ इक्विटी फंड है जहां पे आपका पूरा पैसा जाएगा इक्विटी में ही, लेकिन कुछ लोग क्या बोलते हैं, नहीं नहीं मेरे को इक्विटी में नहीं डालना, इक्विटी बहुत रिस्की है, मेरे को डेट में डालना। अब डेट में प्रॉब्लम क्या होती है, इन्वेस्टर सोचता है कि मैं कौन से कंपनी का बॉन्ड लूं, मेरे को तो आइडिया ही नहीं है। एक बॉन्ड में पूरा पैसा डाल दिया, जैसे कि जैसे कि अभी मार्केट में तीन न्यूज सुने हो आप आजकल, थोड़ा बहुत न्यूज व्यूज देखे हो, तीन कंपनी, सत्यम वत्यम तो बहुत पुराने स्कैम हो गए, अभी लेटेस्ट में स्कैम्स स्कैम्स आईएलएफएस, भाई अभी बहुत बड़ा न्यूज सुने कि नहीं तुम, डीएचएफएल और दूसरा जी, इन सब में प्रॉब्लम सुन रहे हो आप आजकल हो रहा है, नहीं सुन रहे हो तो टेंशन मत लो, आपके आसपास लोग डूबते रहेंगे, आपको पता चलेगा ये तीन में से कोई कंपनी में डूबा है। ये सब जब स्कैम होते हैं तो जिन्होंने समझो पूरा पैसा आईएलएफएस के बॉन्ड में डाल दिया वो तो गया, पूरा डीएचएफएल में डाल दिया तो गया। अब मेरे को तो पता नहीं कौन सा कंपनी आज रहे डूबे। सो मैं तो क्या करना चाहता हूं, मैं पच्चीस तीस कंपनी के अलग अलग बॉन्ड ले लेना चाहता हूं। सो मैं क्या करूंगा, मैं डेट फंड में डालूंगा। इक्विटी फंड क्या करते हैं, जैसे लार्ज कैप म्यूचुअल फंड कोई एक स्टॉक में थोड़ी ना डालेगा, वो पच्चीस तीस स्टॉक में आपका पैसा स्प्लिट कर देगा, डाइवर्सिफाई कर देगा। वैसे डेट म्यूचुअल फंड भी क्या करेंगे, जिसमें खास करके कॉर्पोरेट बॉन्ड फंड क्या करेंगे, वो आपका पैसा पच्चीस तीस कंपनी के बॉन्ड में डाल देगा, प्योरली बॉन्ड में। These are corporate bond funds. अब ये कॉर्पोरेट बॉन्ड funds में भी कुछ लोग बोलते हैं कि मेरे को गवर्नमेंट bonds ही चाहिए, अलग अलग वैरायटी। अब अलग अलग वैरायटी, आप बोलोगे गवर्नमेंट तो एक ही है, अलग अलग वैरायटी मतलब बीजेपी कांग्रेस वाला क्या? नहीं नहीं, अलग अलग मैच्योरिटी वाला, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, पच्चीस साल, तीस साल के अलग अलग मैच्योरिटी वाले bonds. तो उनके लिए भी एक प्रोविजन है क्या, गिल्ट एज सिक्योरिटी या जीसेक bonds. अब कुछ एक लोग बोलेंगे कि सर मेरे को जो बैंक्स है ना, बैंक्स उसके शॉर्ट टर्म मैच्योरिटी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जिसको अपन बोलते हैं certificate of deposits, corporate deposit होते हैं short term, commercial paper, T bills government के short term bonds, short term bonds में पैसा डालना। तो वो शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स को हम लोग बोलते हैं मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स। तो मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स ये वाले म्यूचुअल फंड एमएमएफ्स बोलते हैं जिनको, वो आपसे पैसा लेके शॉर्ट टर्म में डाल देंगे। अब उसके अंदर भी सोचो ना कितना वैरायटी है, सोचो इन्वेस्टर को जो ऑप्शन चाहिए सब है। उसके अंदर भी किसी को है कि मेरे को एक दो दिन के लिए पैसा डालना है, तो वो क्या करेगा, वो इक्विटी में तो नहीं डालेगा, और सेफ्टी भी चाहिए। जैसे कि जैसे कि आपके कंपनी में समझो बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है और आपके कंपनी में जो पैसा पड़ा हुआ है वो किसी को दो तीन दिन बाद देना है, तो आप क्या करते हो ये पैसे का, इन्वेस्ट करोगे equity में? किसी को देना भी है ना। समझो आपके कंपनी में पांच हजार करोड़ रुपए पड़ा हुआ है जो तीन दिन बाद किसी को देना है, क्या करोगे आप ये पैसे का? पांच हजार रुपए होता तो ठीक है, घर पे पड़े रहने देते, पांच हजार करोड़ है तो क्या करोगे? रखोगे क्या बैंक में या नहीं रखोगे? रखेंगे ना, इसमें इंटरेस्ट कुछ तो मिलेगा और that will be substantial, right? पांच हजार करोड़ जब मैं बात करता हूं तब ये पांच हजार करोड़ पे ये मैं इंटरेस्ट कमाने की कोशिश करूंगा, लेकिन मैं किधर डालूंगा? जिधर सबसे सेफ्टी है। अब अगर वहां पे मैंने equity मार्केट में डाल दिया या डीएचएफएल वैसे जैसा का बॉन्ड ले लिया, चार साल पांच साल का डूब गया तो, तो मैं तो उधर ही डालू जहां पे एक दो दिन में पैसा लिक्विडेट हो सके। इसके लिए मैं लिक्विड funds में डालूंगा। मैं आपको एक छोटा सा चीज बता दूं, अगर मैं बोलता हूं आज म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में पच्चीस लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, उसमें से equity में सिर्फ अनफॉर्चुनेटली छह लाख करोड़ ही है, that is twenty, छह लाख करोड़। अगर आप देखोगे तो that is around one fourth, twenty five percentage. More than sixty to seventy percentage of the fund is in liquid funds. क्यों? Huge corporate deposits. अब अगर मैं रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करूं तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के कैश और बैंक में कितना पैसा पड़ा होगा आप अंदाजा लगाओ जरा जरा जरा, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत ऐसे फेंको हवा में, कुछ भी कुछ भी नंबर, कुछ भी नंबर। रिलायंस के बुक्स में at any time around ninety to ninety five thousand crore cash पड़ा रहता है। अब ये कंपनी दो तीन लाख करोड़ का तो लोन लेती है, रिलायंस के पास लोन है अराउंड वन पॉइंट फाइव प्लस लाख करोड़ का, जो मुकेश अंबानी ने बोला मैं जीरो कर दूंगा और उसने ऑलमोस्ट जीरो भी कर दिया। नाइनटी नाइनटी फाइव थाउजेंड करोड़ का अगर आपके कैश एंड बैंक में पड़ा रहेगा तो आप सेविंग बैंक में चार टक्के पे रखोगे या कोटक छह दे रहा तो उधर चले जाओगे? क्या करता है पब्लिक? पब्लिक देता है स्पेशलाइज्ड लोगों को, उनका टीम एम्प्लॉय करता है और उनको ये पैसा देके क्या बोलता है, एक एक रुपया जो कंपनी में पड़ा है एक एक दिन के लिए उसमें बेस्ट रिटर्न निकालो सेफली। उस टीम का नाम है ट्रेजरी। सुने आप ये नाम? सो पूरे इंडिया में सबसे बेस्ट ट्रेजरी टीम अगर किसी को बोलते हैं Reliance Industries. IIT, IIM, charteredaccountant, ranker सब लोग उधर बैठे। उनका काम क्या है? रिलायंस में ये जो अस्सी नब्बे हजार करोड़ रुपए स्पेयर में पड़ा है इसका बेस्ट रिटर्न निकालो। तो सेविंग बैंक चार टका दे रहा है और लिक्विड फंड साढ़े चार दे रहा है तो उधर डालो। अब कुछ एक लोग उसमें एक कॉम्प्लिकेटेड टेक्निक यूज करते हैं जिसको अपन बोलते हैं आर्बिट्राज। आपका आधा सिलेबस उसके ऊपर है फॉरेक्स डेरिवेटिव्स में, आर्बिट्राज।
ये करता है रिलायंस इंडस्ट्रीज, ये करता है इंफोसिस का treasury team. They manage single penny. आप बोलोगे सर क्या फर्क पड़ गया चार टका और पांच टके में? हाँ, अगर नब्बे हजार करोड़ इंटू वो एक टका एक्स्ट्रा भले फॉर वन डे, जरा अपना कैल्सी में डालो नाइन्टी थाउजेंड, जरा डालो ना ऐसे ही नाइन्टी थाउजेंड, समझो टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड पे वन परसेंट करो, टेन थाउजेंड पे वन परसेंट डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी फाइव कितना होता है? टेन थाउजेंड पे वन परसेंट डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी कितना हो रहा है? वन के आसपास हो रहा है इंटू करोड़। ये हर दिन का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट कमा रहे हो लिक्विड फंड से इधर से उधर। ये रोजमर्रा का काम है रिलायंस का, इंफोसिस का, टीसीएस के ट्रेजरी का। एक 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 रुपया जमा करना, उनको ट्रेजरी मैनेज करना। कितना पैसा बोला मैंने रिलायंस के पास? नब्बे हजार करोड़। अब समझो राउंड फिगर सत्तर हजार करोड़ है, सत्तर हजार करोड़ अगर इसको, इसको आप अगर करोगे ना तो it becomes around hundred billion dollar के आसपास। इंडियाज बेस्ट कंपनी, सोचो एप्पल हंड्रेड बिलियन डॉलर है, माई मिस्टेक, ये बहुत ज्यादा बोल दिया मैंने। जरा करो अपने कैल्सी में थोड़ा अपन एक्सरसाइज करते हैं। वो मैंने कितना बोला, सत्तर हजार करोड़ पकड़ लो, सत्तर हजार करोड़ डिवाइडेड बाय सेवेंटी करो, one thousand crore dollar which is ten billion, ten billion dollars. Ten billion dollar है रिलायंस इंडस्ट्रीज इंडिया सबसे बड़े कॉर्पोरेट के पास कितना पैसा लिक्विड फंड में, समझो ten billion dollar. World's richest company कौन बोला मैंने अभी? एप्पल। एप्पल के बुक में अराउंड 150 बिलियन डॉलर प्लस पड़ा रहता है एट एनी टाइम। एप्पल को सबसे बड़ा टेंशन ये है कि इतने सारे पैसे का करूं क्या, क्या करूं। इसीलिए एप्पल हमेशा परेशान रहता है, एक्स्ट्रा पैसे का करूं क्या। ऐसा भी है। ये 150 बिलियन डॉलर में आधा अफ्रीका आ जाएगा। सच्ची में मैं मजाक नहीं कर रहा, एप्पल के ऊपर बहुत ट्रोल्स बने। What can it do of its cash? It can buy half of the Africa, it can buy a piece of land on Mars, it can open this, it can open that, it can buy this country. ऐसा एप्पल पे ट्रोल है, क्यों? क्योंकि वो अपने कैश का उसको समझ में नहीं आता क्या करना का। फिर इन्वेस्टर फोर्स करता है डिविडेंड बांट दे, डिविडेंड बांट दे, डिविडेंड बांट दे। जो एप्पल नहीं चाहता डिविडेंड बांट दिया तो वापस नहीं आएगा। ये सब प्रॉब्लम। तो ये लिक्विड funds में सबसे ज्यादा पैसा पड़ा रहता है कॉर्पोरेट्स का। अब ये लिक्विड funds हो गया, और उसी में डेट में एक और कैटेगरी है FMP, fix maturity plan. Fixed maturity का प्लान मतलब आपने समझो तीन साल पैसा डाला, तीन साल तक आपका पैसा लॉक, लॉक, क्योंकि वो डालेंगे ऐसे बॉन्ड में जहां पे तीन साल पहले निकलेगा नहीं। सो, मैंने आपको बोला था ओपन और क्लोज एंडेड funds है, उसमें से क्लोज एंडेड फंड का ये कैटेगरी है। क्या कैटेगरी है? क्लोज एंडेड फंड में जो कैटेगरी आता है वो है फिक्स मैच्योरिटी प्लान्स। ज्यादातर सब ओपन एंडेड funds. कौन सा कैटेगरी हुआ सर? equity और डेट।
अब जब equity और डेट, कौन equity में डालेगा? जो थोड़ा रिस्क लेना चाहता है वो या नहीं लेना चाहता है वो? थोड़ा लेना चाहता है वो equity में डालेगा। उसमें भी जो बहुत रिस्क लेना चाहता है वो स्मॉल कैप में डालेगा। अपने हिसाब से कैटेगराइज कर सकता है। डेट म्यूचुअल फंड जनरली जो equity से डर लगता है जिनको वो डेट म्यूचुअल फंड में डालते हैं, लेकिन कुछ एक लोग क्या बोलते हैं, मेरे को दोनों में डालने का है, थोड़ा equity में थोड़ा डेट में, तो उन लोग के लिए कैटेगरी है, क्या कैटेगरी है sir? Hybrid funds. Hybrid, hybrid fund है, जैसे कि सबसे फेमस हाइब्रिड फंड मेरे टाइम से चलते आ रहा है वो है, मेरा टाइम मतलब बहुत पुराना नहीं हो गया, सात आठ साल हो गया, तो वो मेरे टाइम से जब मैं इंडस्ट्री में था तब से एक बहुत फेमस हाइब्रिड फंड है एच डी एफ सी प्रूडेंस और एच डी एफ सी बैलेंस, जो अभी मर्ज हो गया दोनों। वो क्या करता है, वो आपके पास है, उसको बैलेंस फंड बोलते हैं, वो अराउंड 60 टू 70% 80% equity में डालता है, बाकी डेट में डाल देता है। Safer? Yes, compare to pure equity it is safer. So आप प्योर equity में डालते हैं तो उतना रिटर्न इसका और उसका कंपेयर मत करना, लेकिन उससे रिस्क भी तो कम है इधर। जब हम लोग कोई बिगिनिंग, जब आप में से म्यूचुअल फंड का मेरा सेशन खत्म होगा तो आप में से कुछ लोग बोलेंगे सर मेरे को म्यूचुअल फंड में पैसा डालना है तो मैं किधर डालूं? मैं सबसे पहले पूछूँगा is this your first investment और इसके पहले भी कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया है? अगर आप बोलोगे कि ये मेरा फर्स्ट इन्वेस्टमेंट है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा equity में मत डालो, डेट में मत डालो, किधर डालो? बैलेंस फंड में पहले डालो, हाइब्रिड में डालो। क्यों? क्योंकि आप थोड़ा कंजर्वेटिव हो। सो हम लोग फर्स्ट टाइम किसी को रेकमेंड करते हैं तो बैलेंस फंड देते हैं। बैलेंस फंड के जैसा ही है एक और बैलेंस है मंथली इनकम प्लान। नाम के अंदर कुछ मीनिंग समझ में आ रहा है क्या? मंथली इनकम प्लान ये क्या करेगा, 10 टू 20% equity में डालेगा, बाकी बॉन्ड में डालेगा। मंथली इनकम ये हर महीना जितना भी रिटर्न कमाएगा वो इन्वेस्टर को मंथली वापस दे देगा। किसको जरूरत होती है मंथली पैसे की? यंगस्टर को या रिटायर्ड वाले को? जो रिटायर्ड वाला है तो it works as a pension, a type of a pension. It's not a pension fund but type of a pension, specially for those people who want every monthly income. क्या है दोनों में प्रोपोर्शन में फर्क है, एक थोड़ा अग्रेसिवली equity में डालता है, एक थोड़ा कम डालता है। ऐसे कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं जो बोलते हैं हम लोग को थोड़ा gold में भी डालना है, थोड़ा बॉन्ड में डालना है, थोड़ा equity में डालना है, तो उनके लिए एसेट एलोकेशन funds भी है। अब कैपिटल प्रोटेक्शन फंड भी ऐसा ही कुछ है, वो जो क्या करेगा आपसे पैसा लेके मल्टीपल एसेट में डाल देगा, but with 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 a commitment की क्या कैपिटल डूबेगा नहीं। मतलब क्या करेंगे वो लोग, आपका प्रिंसिपल सिक्योर कर लेंगे। ऐसे अलग अलग वैरायटी की स्कीम्स है, these are hybrid funds. And then comes special category का funds, जिसके अंदर में आता है सबसे पहला इंडेक्स funds. इंडेक्स, इंडेक्स नाम सुना आप? इंडेक्स, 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 दो फेमस इंडेक्सेस है इंडिया में, बीएसई और एनएसई स्टॉक एक्सचेंज है। बीएसई पे, बीएसई पे जो top 30 stocks, now when I से top 30 you all remember right, top 30 मतलब on the basis of market cap. So BSE पे जो टॉप 30 कंपनीज है, जो टॉप 30 कंपनी, उनका वेटेड एवरेज वैल्यू को हम लोग बोलते हैं सेंसेक्स।
और एनएसई पे टॉप 50 कंपनीज है, उनका वेटेड एवरेज वैल्यू को बोलते हैं एनएसई 50, जिसको अपन प्यार से शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं निफ्टी। निफ्टी और सेंसेक्स ये दो मेजर इंडेक्सेस है इंडिया में। ग्लोबली दो मेजर इंडेक्सेस आप बता सकते हो यूएस के फेमस, नैस्डैक और एनवाईएसई है ना, बीएसई और एनएसई के जैसे एक्सचेंजेस है, समझे, एक्सचेंज है बीएसई और एनएसई जैसा। इंडेक्स मतलब इंडेक्स में वहां पे दो फेमस है, कौन सा, डाउ जोन्स और दूसरा है एसएनपी। डाउ जोन्स और एसएनपी ये नाम है इंडेक्सेस के, जैसे सेंसेक्स और निफ्टी ऐसे नाम रखा है, वैसे डाउ जोन्स और एसएनपी। सो अभी क्या, क्या ये इंडेक्स का मतलब क्या होता है? आप देखते हो ना बहुत बार सेंसेक्स ऊपर गया नीचे गया, ये हेडलाइंस बन जाता है, निफ्टी ऊपर गया नीचे गया। क्यों? क्योंकि ये निफ्टी के अंदर टॉप 50 कंपनीज है इंडिया की, जिसमें फार्मा भी आ गया, बैंकिंग भी आ गया, सब आ गया। It indirectly represents entire Indian economy. तो इनका वैल्यूएशन ऊपर और नीचे जाए तो मैं क्या बोलूंगा, ओवरऑल इंडियन इकोनॉमी परफॉर्म कर रहा है कि नहीं। अभी बजट आया तो बजट के बाद मार्केट ऊपर गया, मार्केट ऊपर मतलब ओवरऑल कॉर्पोरेट ने इसको कैसे व्यू किया, कॉर्पोरेट में इसका परफॉर्मेंस बेटर होगा कि नहीं, वो मैं कैसे हिंट आउट करूं। हाँ अभी आप बोलोगे सर रिलायंस के लिए अच्छा था, इसके लिए बुरा था, ओवरऑल मार्केट के लिए कैसा था, तो सेंसेक्स मेरे को इंडिकेटर देगा, निफ्टी मेरे को इंडिकेटर देगा कि वैल्यूएशन बढ़ेगा या नहीं। तो नेक्स्ट टाइम अगर मैं बोलूं मार्केट is performing good और नॉट, मतलब मैं क्या बोल रहा हूं, मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूं, इंडेक्सेस की, जिसमें सबसे फेमस इंडेक्सेस कौन सा है इंडिया में, निफ्टी। सेंसेक्स भी है, Nifty is more famous. Analysts use Nifty as a much better indicator because Nifty में 50 stocks है और एनएसई में वॉल्यूम ज्यादा है। अब बहुत सारे ऐसे, अभी आप, आप बोलोगे मैं ये सब क्यों बता रहा हूं, बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर है जो प्योर निफ्टी में जो 50 स्टॉक है वही रेशियो में डालना चाहते हैं। अब आपको खुद से निफ्टी के 50 स्टॉक लेना है तो इट इज नॉट 50 का सिंगल सिंगल स्टॉक है, they are weighted average market value के हिसाब से। तो अपन पोर्टफोलियो कैसे बनाए, नहीं बना सकते कोई इश्यू नहीं है। निफ्टी और सेंसेक्स का ETF चलता है, ETF एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। ये लोग क्या करेंगे, आपसे पैसा लेंगे और निफ्टी जो प्रोपोर्शन में, निफ्टी में जो 50 शेयर है वो प्रोपोर्शन में डाल देंगे। इन शॉर्ट मार्केट ऊपर और नीचे जाएगा तो आपका भी पोर्टफोलियो सेम प्रोपोर्शन से ऊपर और नीचे जाएगा। आपको इनडायरेक्टली मार्केट जैसा रिटर्न मिलेगा क्योंकि आपका उन्होंने पोर्टफोलियो रेप्लिकेट कर दिया मार्केट जैसा। सो अगर आपको कोई रेप्लिकेटिव फंड चाहिए तो इंडेक्स funds लेते हैं या ETF बोलते हैं अपन, exchange traded fund, one of the institutes most asked theory, exchange traded fund. अब ये इंडेक्सेस पे भी होता है पब्लिक, ये इंडेक्स फंड जो सिर्फ इंडेक्सेस पे होंगे और बाकी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड जो मैं ओवरऑल बात कर रहा हूं, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड वो gold पे भी हो सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको gold फिजिकली नहीं लेना, जिनको gold का रिटर्न्स का बेनिफिट चाहिए, तो they can buy paper gold. Paper gold मतलब डीमैट के फॉर्म में ETF.
एसबीआई gold फंड है, वो क्या करेगा, आपसे पैसा लेके gold में डाल देगा। तो gold 3000 से 4000 के आपको 1000 रुपए का रिटर्न मिलेगा, लेकिन आपको उसके लिए फिजिकल gold रखने की जरूरत नहीं है, वो डीमैट फॉर्म में पड़ा हुआ है। So those are exchange traded funds, index funds, exchange traded funds. Then you have commodity funds. ये क्या करता है सर, आपसे पैसा लेके कमोडिटी ओरिएंटेड stocks में डाल देता है। जैसे मेरे टाइम पे था Birla Sun Life agri commodity fund, वो क्या करेगा, आपसे पैसा लेके वो सब, वो सब जगह पे पैसा डाल देगा जहां पे जो कंपनीज एग्रीकल्चरल से रिलेटेड है। जैसे अभी बजट में आपको और मेरे को पता है, आपसे और मेरे पहले चिंता किसका रहता है, हर एक गवर्नमेंट को, फिर किसी का भी गवर्नमेंट आए, क्या फार्मर्स, तो आपने और मैंने भी वही बनना चाहिए, राइट। लोन भी मिलता है, लोन माफ भी होता है, सब्सिडी भी मिलता है, मिनिमम इनकम भी मिलता है। एक ही तो जगह है जहां पे मोदी जी और राहुल सब साथ में, farmers, had we been farmers. तो अब ऐसे सब stocks, मतलब सर एक टू बी, uh, सीरियस इनफ, तो बजट के टाइम पे I know there is gonna be something for the farmers. So how do I benefit? Of course, I'm not gonna be farmer, but I'll be watching those stocks which are gonna benefit after the budget. So मैं देखूंगा कौन सा कौन सा फार्मर, फार्मर क्या यूज करता है, tractor, Mahindra and Mahindra. Farmer को इरिगेशन का सब्सिडी चाहिए, जैन इरिगेशन। फर्टिलाइजर कोई चाहिए तो वो चंबल फर्टिलाइजर। मैं, मेरा नजर उधर रहेगा। पब्लिक क्या करता है, पब्लिक ऐसे सब स्कीम्स को खरीदता है, ऐसे सब stocks खरीद के बैठ जाता है। सो ये Birla Sun Life agri commodity fund क्या करेगा, ऐसे सब स्टॉक में रखेगा। आपके पास सर वो सब सुविधा है। दूसरा, कुछ एक लोग को फिर ऐसा लगता है कि ये तो कमोडिटी funds हो गए। अभी दो कैटेगरी है, ऑफशोर funds और इंटरनेशनल funds. ऑफशोर और इंटरनेशनल दोनों में थोड़ा मीनिंग में समझो। ऑफशोर फंड क्या है, वो इंडिया का ही म्यूचुअल फंड है, बट बाहर से पैसा रेस करके इंडिया में डाल रहा है। तो इंटरनेशनल फंड क्या करता है, इंटरनेशनल फंड इंडिया से पैसा लेके बाहर के मार्केट में डालता है। फॉर एग्जाम्पल आईसीआईसीआई का एक फंड है US blue chip equity fund. मैंने आपको इसके पहले आईसीआईसीआई का इंडिया का ब्लू चिप फंड बताया, वो क्या करेगा, इंडिया के टॉप कंपनीज में डालेगा। ये क्या करेगा, आईसीआईसीआई आपके पास इधर मुंबई से फॉर्म भर के पैसा लेगा और आपका पैसा किधर डालेगा, यूएस के टॉप 50 stocks में, टॉप 100 stocks में। एप्पल, गूगल, अमेजॉन, आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हो, आपके और मेरे पास परमिशन नहीं है, तो आईसीआईसीआई यूएस ब्लू चिप के जरिए डालूंगा। जेपी मॉर्गन का एक फंड था, चाइना इमर्जिंग फंड, वो क्या करेगा, आपको नाम के अंदर ही मीनिंग पता है क्या, आपसे पैसा लेके चाइना की इमर्जिंग कंपनीज में पैसा डालेगा। लैटिन अमेरिका फंड था उनका जो ब्राजील में डालेगा। एक फिडेलिटी का ग्लोबल रियल एसेट फंड था, वो क्या करता था, पैसा लेके बेस्ट कंपनीज में डाल देता। मतलब समझो माइनिंग में, अ, एक ब्राजीलियन कंपनी है बीएचपी बिल्टन, उसमें पैसा डालेगा। ऑस्ट्रेलियन कंपनी है, सॉरी ब्राजीलियन रायो टिंटो, ऑस्ट्रेलियन कंपनी है बीएचपी बिल्टन, इंडिया का कोल इंडिया है, ऐसे सब कंपनीज में पैसा डालेगा दुनिया भर में।
एवरीवन, इतने सारे ऑप्शंस हैं, कंफ्यूजन और एडवांटेज। सच्ची में बोलो, बहुत ज्यादा ऑप्शन हो गए ना। एडवांटेज, कभी कभार कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई कौन सा लूं, तो इसका भी सुविधा है, क्या है, फंड ऑफ funds. ये क्या करेगा, आपसे पैसा लेगा और अलग-अलग फंड में स्प्लिट कर देगा। डाइवर्सिफिकेशन के ऊपर डाइवर्सिफिकेशन। एडवांटेज डिसएडवांटेज भी है, डबल कॉस्ट। कैसे डबल कॉस्ट? वो फंड खुद का कॉस्ट करेगा और जिधर डालेगा वो भी कॉस्ट। ऑल एवरीथिंग ऑप्शन सब है। ये है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री। बहुत सारे लोग सोचते हैं सीधा म्यूचुअल फंड के सम पे जंप करें। मैं बोलता हूँ हाँ अपन सम पे जंप करेंगे, don't worry, और सम आ भी जाएगा, बट मेरे को इंडस्ट्री तो पता चले कैसे काम करता है। <coughs> अब ये म्यूचुअल फंड का जो क्लासिफिकेशन है, मैं, अ, जब मेरा थोड़े टाइम पहले लेक्चर होता है, ये जब मैं इंडस्ट्री में म्यूचुअल फंड रिसर्च में काम करता था तो मैंने ये क्लासिफिकेशन करके रखा था क्लाइंट को समझाने के लिए। अब आप सोचो कि आपने क्लासिफिकेशन किया, हाँ, क्योंकि जब मैं एनालिस्ट था तो हमारे पे इंडस्ट्री में ऐसा कोई क्लासिफिकेशन ऑफिशियली नहीं था। 2017-18 को सेबी को लगा कि अपन ने म्यूचुअल फंड को क्लासिफाई कर देना चाहिए, वरना इन्वेस्टर कंफ्यूज हो रहा है, उसको क्लियर कट समझ में नहीं आ रहा लार्ज कैप कौन सा, मिड कैप कौन सा। तो 2017-18 में सेबी ने नोटिफिकेशन लाया क्लासिफिकेशन ऑफ म्यूचुअल फंड, वहां पे आपको नोट्स में मिलेगा एवरीवन, जहां पे उन्होंने म्यूचुअल फंड को आप देख रहे हो, वहां पे equity, debt, hybrid, solution oriented और अदर स्कीम्स। डोंट वरी, आपको ये सब याद नहीं रखना, ये आपके रेफरेंस के लिए कि उन्होंने प्रॉपरली क्लासिफाई कर दिया अभी कौन सा स्कीम किसमें आएगा। लेकिन मैं तो अभी भी इंडस्ट्री में मेरे क्लाइंट्स वाइंट्स को ऐसे ही समझाता हूं, जहां पे उसको समझ में आए कि अच्छा ये equity है, ये डेट है, उसमें क्या है। तो ये आपके रेफरेंस के लिए मैंने वहां पे रखा हुआ है, रीसेंट क्लासिफिकेशन क्या है इंडस्ट्री में, ये सब वो सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए। हाँ, अब म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने के फायदे। One of the most asked theory in mutual fund is advantages and disadvantages. Okay, अब मैं क्विकली जरा आपको बताता हूं एडवांटेज, बाकी ज्यादातर आपको एडवांटेज और डिसएडवांटेज जब मैं सम शुरू करूंगा तो पता तो चलते ही जाएगा। But public quickly, professional management. Professional management मतलब, मतलब, मतलब कौन मैनेज कर रहा है वो, वो फंड मैनेजर, और फंड मैनेजर आम आदमी तो है नहीं, क्या है? उसके पास एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, उसके पास फंड मैनेजमेंट करने का स्किल है, टेक्निकल नॉलेज है, क्वालिफिकेशन, एवरीथिंग। तो जब मैं इंडस्ट्री में था तो हमारे टाइम पे, जैसे आप, आप मैडम कौन से इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हो, कहाँ पे काम करना चाहते हो? ऑडिट में। आप दोस्त अहमद टैक्सेशन में। तो आपने कोई अपना गोल रखा है कि मेरे को इसके जैसा बनने का है, टैक्स कंसल्टेंट? आपने ऑडिट कंसल्टेंट इसके जैसा बनने का रखा है? नहीं, शायद रखना चाहिए। जैसे मैं क्रिकेटर बनने चाहूँ तो एमएसडी, बराबर, वो आप जो प्रोफेशन चूज करना चाहते हो वो प्रोफेशन का कोई तो आपके सामने कोई रहेगा ना कि यार मेरा सीनियर ऐसे काम करता है, ऐसे काम करने का। सो, ऐसे जब मैं इंडस्ट्री में रिसर्च में एंटर हुआ फंड मैनेजमेंट में, तो मेरा एक गोल था कि यार इसके जैसा बनने का है, और वो बंदे का नाम था prashantjain। ये बंदा एचडीएफसी का अभी आज सीआईओ है, चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, तब फेमस फंड मैनेजर। इसने prashantjain ने बोला ये स्टॉक खरीदने का तो आग बंद करके खरीद लेने का। ये हमारे लिए राकेश झुनझुनवाला से कम नहीं था। क्यों? ये बंदा मैनेज करता था एचडीएफसी का 3-4 लाख करोड़ रुपए। आज के जमाने में अगर मैं बोलूं एयूएम 3 लाख करोड़, अब पब्लिक वो पैसा वो 20-25 साल से एचडीएफसी से जुड़ा हुआ है। बाकी सब फंड मैनेजर इधर उधर शिफ्ट होते हैं। मृणाल सिंह आईसीआईसीआई का है, ही इज वेरी फेमस। फिर अनूप भास्कर है जो आईडीएफसी का था। ऐसे बहुत सारे फंड मैनेजर है, आपको नाम याद रखने की जरूरत नहीं, but they are very famous. उसमें से एक और मेरा फेमस था kennetandrande करके था। ये इंडिया बेस्ड फंड मैनेजर्स की बात कर रहा हूँ। सो अभी ये prashantjain, prashantjain, अभी prashantjain के पास समझो एक एचडीएफसी का स्कीम है जो इंडस्ट्री में सबसे फेमस है, एचडीएफसी टॉप 200। आप किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टर को पूछोगे ना, उसका पहला पसंद था बचपन से और अभी से एचडीएफसी टॉप 200। ये म्यूचुअल फंड में सबसे बड़ा स्कीम है। इसके अंदर आज नहीं नहीं तो 30,000 करोड़ रुपया इन्वेस्टेड रहेगा। अब prashantjain ऐसा 3-4 स्कीम मैनेज करता था, टोटल लाख डेढ़ लाख करोड़ मैनेज करता था। अब ये भाई ने अगर सोच लिया कि मेरे को ये स्टॉक पसंद है, जैसे कि उसने एक फेमस स्टॉक पसंद किया था टाइटन, अब वो कितना डालेगा उसमें पैसा? करोड़ 2 करोड़ डालेगा? कितना डालेगा सोचो, कितना डालेगा? 5-10 हजार करोड़ डालेगा एटलीस्ट। 5-10 करोड़ नहीं, 5-10 हजार करोड़ डालेगा। उसको कोई स्टॉक पसंद आ गया, कितना बड़ा इंपैक्ट होगा वो स्टॉक का उसके बाइंग पे ही। सो अब ये prashantjain जैसे इंडस्ट्री में फेमस क्यों है? Not because they have huge amount, but they gathered huge amount because of their analytical skills. सबसे famous fund manager prashantjain। So prashantjain है, ऐसे बहुत सारे फंड मैनेजर्स हैं, अनूप भास्कर है जो, जो मैं बता रहा हूँ। मेरे टाइम पे शंकरन नरेन था आईसीआईसीआई का। They are very famous fund managers. Now these guys have 20-25 years of hardcore, uh, research experience, investment banking experience. They meet so many people, they manage so much of funds, highly qualified, पाँच पाँच छह छह डिग्री है इनके पास, CFA, IIT engineer है बाय the way prashantjain। फिर, uh, मैं एक, uh, मैं एक फंड मैनेजर को रेगुलरली हमारे cfa के इवेंट पे मिलता हूँ। एसबीआई का फंड मैनेजर है नवनीत मुनोत, वो एसबीआई का फंड मैनेजर है। उसके पास जब मैंने उसका कार्ड मेरे को उसका मिला तो उसके अंदर 6 डिग्री था, CA, CS, CFA, FRM, CIA और पता नहीं 2-3 डिग्री का तो नाम भी मेरे को नहीं पता था, बट साथ में 20-25 साल का experience. Now these guys are managing my funds and and at what amount? उनका फी जो भी रहेगा साल का, समझो 10 करोड़ भी उसका फी रहेगा, लेकिन, लेकिन, लेकिन 30,000 करोड़ का 10 करोड़ बहुत कम होता है। मेरा तो प्रोपोर्शनली बहुत कम है। That's the biggest advantage. क्या? Low cost management.
वैसे बहुत ज्यादा है बट प्रोपोर्शनली बहुत कम हो जाता है। इसलिए तो मैं बोल सकता हूँ कि मैंने मेरे दो लाख रुपए के म्यूचुअल फंड के लिए prashantjain को काम पे रखा है, मैं बोल सकता हूँ। Everyone is managing my funds, right? सबसे बड़ा एडवांटेज ये कॉस्ट नहीं है, सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि आप, आप म्यूचुअल फंड में पाँच हजार रुपए भी डाल सकते हो, हजार रुपए भी डाल सकते हो, और आपको वही फैसिलिटी, वही सुविधा, वही फंड मैनेजमेंट मिलेगा जो, जो दो करोड़ रुपए डाल रहा है म्यूचुअल फंड में, क्योंकि वो सबके लिए। सो, मैं अगर हजार रुपए स्टॉक मार्केट में डालने जाऊँ और इंफोसिस का शेयर ही तीन हजार रुपए का है, मैं क्या ले पाऊँगा? रिलायंस का शेयर ही पंद्रह सौ रुपए का, मैं क्या ले पाऊँगा? लेकिन ये हजार रुपए मैं म्यूचुअल फंड में डालता हूँ और वो म्यूचुअल फंड मेरे जैसे सब लोग का पैसा पूल करके एक साथ पच्चीस तीस हजार करोड़ में चालीस पचास शेयर ले रहा है ऑन एन एवरेज। मेरे को तो प्रोपोर्शनली सबका फ्लेवर मिल गया। That's the biggest advantage कि लो कॉस्ट तो है, ये लो कॉस्ट में मेरे को डाइवर्सिफिकेशन मिल रहा है। Everyone, these are three biggest advantages. चौथा, चौथा क्या सबसे बड़ा, म्यूचुअल फंड में हर एक कदम उठाना ये सेबी के लेंस के अंदर है। Everything is tightly and very beautifully regulated. मतलब मेरे हिसाब से अगर इंडिया में जो दो अथॉरिटी है जो इज्जत से काम करती है और जबकि जो सबकी वाट लगा सकती है, वो ना एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है ना सीबीआई है। मे, मेरे हिसाब से, my opinion, पता चला वो कल मेरे घर पे आ गए, ऐसा क्यों बोले। मेरे हिसाब से दो अथॉरिटी है जो बहुत इज्जत से काम करते हैं, वो है सेबी और दूसरा है सीएजी। जितने सब स्कैम निकाले सब सीएजी ने ही निकाले। जो सबसे फेमस सीएजी का हेड था विनोद राय, जिसका खुद का बुक है, अगर आप देखो तो दो हज़ार, मतलब मेरे हिसाब से कांग्रेस का गवर्नमेंट उन्होंने गिरा है, जो अभी बीसीसीआई का हेड बना है सुप्रीम कोर्ट ने जिसको। Anyway, I am just saying SEBI, SEBI, SEBI highly regulated. Highly regulated मतलब अब अगर समझो मैं मेरे, अ, कोचिंग क्लास का प्रोस्पेक्टस दूँ तो प्रोस्पेक्टस में स्टार्टिंग में क्या रहेगा, मेरे यहाँ पे कितने लोग को एग्जेम्पशन आया, मेरे यहाँ पे पढ़ के क्या-क्या फायदा होगा, मैं ऐसा कुछ लिखूँगा क्या उसमें जो गलत होगा? पब्लिक नहीं लिखूँगा ना, होगा तो भी काय को लिखूँगा। आप किसी भी क्लासेस का प्रोस्पेक्टस देखो, हमारे यहाँ पे कितने बच्चे पास हो, कितने में से वो थोड़ी कोई लिखेगा। बड़े क्लासेस का क्या रहता है, दे नेवर से परसेंटेज, और छोटे क्लासेस का they never say the numbers. अभी मेरे पास दस ही जन है और उसमें से पाँच जन हो गए, मैं क्या उनका फिफ्टी परसेंट रेशो है। और बड़े क्लास दस हजार जन को एडमिशन ले रहे हो, उसमें से पाँच सौ हो गए तो क्या बोलेंगे, we have five hundred charteredaccountant. कोई प्रॉपर इन्फॉर्म-, इंफॉर्मेशन प्रोस्पेक्टस में जो डालना है डालू। तो वैसे ही आप अपना शेयर बेचने जाओगे तो जो प्रोस्पेक्टस में डालना है डालोगे नहीं। सेबी बोलता है जो मैं बोलूँगा वो डाल। तो जो सेबी बोलता है और आप जो फाइल करते हो उसको अपन बोलते हैं R H P, red herring prospectus. अब रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस के पहले पेज पे जब मैंने आईपीओ रिसर्च चालू किया और मेरे हाथ में जब पहला आरएचपी आया उसके पहले पेज पे क्या लिखा है, why you should not invest in this company. Can you believe that?
पहला इंडेक्स में रिस्क डिस्क्लोजर, ये कंपनी में क्यों नहीं डालने का। तो मैंने बोला गलती तो नहीं हो गया इनसे। तो पहले मैं लिखा था क्या, जो मैं कंपनी के बारे में आगे आपको equity वैल्यूएशन में बताऊंगा, उसमें लिखा था CBI cases on the director 21, on the company 20, company is having this land issue, फलाना इशू, ये इशू। फिर दूसरा इंडेक्स आया ऐसे 10-12 पेजेस के बाद, why you should not invest in this market, it's very volatile market, ये वो। उसके बाद चालू होगा कंपनी का लास्ट 3 ईयर का परफॉर्मेंस क्या था। और उसमें भी एक बार भी आरएचपी क्या बोलता है, आप ये नहीं लिख सकते हो शेयर होल्डर को कितना रिटर्न मिलेगा, क्योंकि वो गारंटीड नहीं है। लिखा तो licence cancel, next time IPO भरने नहीं दूंगा। सोचो ऐसा प्रोस्पेक्टस निकलता है, इतना टाइटली रेगुलेटेड। फिर अगर इन्वेस्टर गलती करे तो सेबी बोले मेरा क्या गुनाह, मेरा तो फर्ज है प्लेटफॉर्म देना, अच्छे बुरे आप देख लो। सो कौन पढ़ेगा ये सब आरएचपी 600 पेज का बुक? वो इंश्योरेंस वाला अपने घर पे आता है, बोलता है सर ये फॉर्म पढ़ लो, आप क्या बोलते हैं साइन किधर करना है बता, इतना सारा साइन ये ले एक एक फटफट फटफट कर ले। कौन आपने पढ़ा है कभी वो इंश्योरेंस का इतना बड़ा डॉक्यूमेंट, डीमैट फॉर्म, ये सब पढ़े हो क्या कभी? जब तक लोचा नहीं होता तब तक नहीं पढ़ता। सो that is what, एक बार तो पढ़ना चाहिए ना, कोई नहीं पढ़ता, that's the reality. पढ़े तो पता चल जाए। Anyway, I am just trying to say it's highly regulated. Transparency, when I say transparency, public mutual fund industry को हर रोज अपना NAV पब्लिश करना है, कंपलसरी है। मंथ एंड पे बताना है कि आपने पब्लिक का पैसा कौन से कौन से स्कीम में कितना डाला, कौन से स्टॉक खरीदे, क्या प्रपोर्शन में, सब बताने का। और किसको किसको किसको, उसको ही नहीं जिसने डाला है, सबको वेबसाइट पे पब्लिश कर दो, ओपन कर दो। तो अभी आज के दिन पे मैं आपको 2-3 वेबसाइट्स बताऊंगा, जिसमें से एक है value research dot com, value research online dot com, ऐसे सब 2-3 स्कीम्स है, 2-3, अ, वेबसाइट्स है जो मैं आपको यहाँ पे लिंक पे ओपन भी करके दूंगा, उसमें आपको बताऊंगा कैसे रिसर्च रिसर्च करने का। उधर अपन पोर्टफोलियो देखेंगे, सबके लिए ओपन है, ट्रांसपेरेंसी, सब इंफॉर्मेशन आपको जो चाहिए हो। फिर सोच समझ के इन्वेस्ट करो। कौन फंड मैनेजर है, फंड मैनेजर का क्वालिफिकेशन क्या, उसका एक्सपीरियंस क्या, किधर रहता है वो नहीं दिया है, बट बाकी सब दिया है एवरीवन। इतना ट्रांसपेरेंट इंडस्ट्री। उसके बाद फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी। हाँ, जो बोलता है कि मैं एक साथ लमसम नहीं डाल सकता, उसके लिए SIP है, 500 रुपए से शुरू कर। अब कोई बोलेगा सर मेरा 1 तारीख को पगार नहीं आता, मेरा 6 तारीख को आता है, तो SIP की अलग अलग डेट्स है, 5 तारीख, 10 तारीख, 15 तारीख, जो डालना है डाल। किसी को 500 का नहीं करने का, किसी को 1000 का करने का, किसी को 2000 का करने का, किसी को मंथ एंड वाला करना है, मंथ स्टार्ट वाला करने का, किसी को एवरी थर्सडे वाला करने का, सब ऑप्शन है तुम्हारे पास। फ्लेक्सिबिलिटी है, तुम बस आओ इन्वेस्ट करो।
अब, अब आज के जमाने में मैं बात करूं तो टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी मतलब, टेक्नोलॉजी मतलब there are many online platforms. हाँ, हमारे टाइम पे क्या था, हमारे टाइम पे केवाईसी करो, हर एक के टाइम पे केवाईसी दो, तीन तीन थप्पा मारो, अटेस्टेशन करो, फोर्ट में उनका ऑफिस है उधर जाके सबमिट करो हर एक इन्वेस्टमेंट, निकालने के टाइम पे एप्लीकेशन दो। जमाना गया वो सब, ऑनलाइन ई वाई की ई के वाई सी हो गया। ई के वाई सी आपको सिर्फ आधार कार्ड दे दिया, हो गया, गेम ओवर। वो भी एक ही बार, हर बार नहीं। दूसरा, नाउ, नाउ पहला पैसा ट्रांसफर करो, चेक दो, फॉर्म भरो, ये सब गया सब सिस्टम। पेटीएम, पेटीएम ने अपना ऐप चालू किया है, पेटीएम वाला, पेटीएम मनी चालू किया है, जिसके थ्रू आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। There is something like scrip box. और हर बैंक का अपना अपना प्लेटफॉर्म है। मेरे फोन में, अ, प्लेटफॉर्म में आईसीआईसीआई प्रू का डाला, सीधा लॉगिन किया, पासकोड डाला, पैसा ट्रांसफर किया, फट करके चले गया। विड्रॉ करने का उधर डाला ऑप्शन विड्रॉ, खत्म, गया वो जमाना फॉर्मेलिटी का, ब्रोकर वोकर की जरूरत नहीं, टेक्नोलॉजी इतना आगे बढ़ चुका है। एवरीवन, रोबो एडवाइजर्स, पहले एडवाइजरिंग के लिए आपको किसी और के पास जाना पड़ता था, अभी सिस्टम एल्गोरिदम ही ऐसा बिठा हुआ है जो आप इंफॉर्मेशन डालो, एज वेज सैलरी सेविंग्स डालो, वो अपने आप बताएगा कितना म्यूचुअल फंड किधर डालना चाहिए, कितना पैसा कौन से स्कीम में डालना चाहिए। जैसे कि आपको चाहिए तो कभी सर्च करना, आदित्य बिरला का एक प्लेटफॉर्म है जिपसिप, जिपसिप, उसमें आप बेसिक डिटेल डालो, अपने आप पॉपअप बताएगा एक्सेल शीट से किसमें कौन से स्कीम में कितना डालने का, फ्री में। ऐसे सब ऑप्शन आज अवेलेबल है, 2019 की बात करूं तो मैं। ये सब एडवांटेज है, लेकिन, लेकिन, लेकिन कुछ डिसएडवांटेजेस भी है। अब वैसे वो डिसएडवांटेज नहीं है, बट फॉर्मेलिटी के लिए मैं बता रहा हूँ, म्यूचुअल फंड में honestly there is not a huge disadvantage, but institute बोले डिसएडवांटेज लिखो तो अपन फॉर्मेलिटी लिख देंगे। क्या? नो गारंटी ऑफ रिटर्न, कैसे गारंटी देगा जब equity में डाल रहा है तो, और गारंटी दे रहा है तो वो म्यूचुअल फंड सही नहीं है। आप कैपिटल मार्केट में पैसा डाल रहे हो, there is no guarantee, there is inherent risk involve. Guarantee किधर है? बैंक एफडी में डालो गारंटीड नहीं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलता है आपने 1 करोड़ का डाला या 100 करोड़ का डाला, मैं गारंटी देता हूं सिर्फ 1 लाख रुपए का ही। क्या पता है आपको ये चीज? बैंक एफडी में आपका 1 लाख रुपए ही गारंटीड है, उसके ऊपर का 1 रुपया भी नहीं, कुछ गारंटी नहीं। हाँ, ये बात अलग है इंडिया में बैंक डूबता नहीं है, डूबे तो गवर्नमेंट उसको, गवर्नमेंट उसको बेल आउट कर देता है। और कुछ एक डूब गए तो डूब गए, जैसे इधर एक लोकल बैंक है कपोल बैंक डूब गया, गया पब्लिक का पैसा। कोऑपरेटिव बैंक आज है कल नहीं है, बट बड़े बैंक्स डूबेंगे नहीं, गवर्नमेंट उसको बेल आउट कर देंगी या मर्ज कर देंगी एसबीआई के साथ छोटे मोटे बैंक को। इन शॉर्ट आपका पैसा जाएगा नहीं, अपने को गवर्नमेंट पे भरोसा है, गवर्नमेंट जो चला है उस पे हो ना हो, बट गवर्नमेंट पे भरोसा है। बट ऑफिशियली 1 लाख रुपए से ऊपर आपका गारंटीड नहीं है बैंक एफडी में। So there is no guarantee of returns anywhere. Second, ये थोड़ा मैं सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए लिखा है, कैनॉट चूज सिक्योरिटी। आप सिक्योरिटी, आप फंड चूज कर सकते हो, स्कीम चूज कर सकते हो, कौन सा स्टॉक लेने का वो आप चूज कर नहीं सकते और करना भी मत, वो फंड मैनेजर है ना।
और अगर कर सकते हो तो डायरेक्ट खुद मैनेज करो equity investment. But some people find कि यार ये सब स्टॉक डाले तो बेटर है, नहीं वो फंड मैनेजर का कॉल है, कौन से स्टॉक में लेने का, कब डालने का, कब निकालने का। Some people find this as a disadvantage. There are minor other disadvantages like transfer difficulties. कभी कभार दो स्कीम मर्ज हो गए, जैसे मैंने आपको बताया अभी HDFC balance of prudence merge हो गया, तो कभी कभार दो कंपनीज या दो funds मर्ज हो जाते तो किसी एक फंड जो मैंने, अ, फंड का इन्वेस्टर है वो नाराज हो जाता है, अरे मेरा NAV गिर गया या मेरा ये कॉस्ट बढ़ गया, व्हाटएवर, तो उसको थोड़ा फॉर्मेलिटी इशू आता है। आप एक फंड से दूसरे फंड में स्विच करो तो कभी कभार थोड़ा माइनर इशू आता है, फॉर्मेलिटी डॉक्यूमेंट अभी भी माइनर इशू है, but it's a very small issue. So at that at time there are transfer difficulties. कुछ स्कीम्स बंद हो जाती है, ऑफकोर्स परफॉर्म नहीं करेगी तो बंद हो जाएगी, तो पब्लिक का पैसा अटक जाता है, ये सब चीजें। अब difficulty of selection of funds, मैंने आपको इतने सारे वैरायटी बताए तो इन्वेस्टर कभी कंफ्यूज हो जाता है भाई किसमें डालूं, इसीलिए सेबी ने रिकैटेगराइजेशन किया कि भाई इतना सारा कैटेगरी मत रखो, इन्वेस्टर कंफ्यूज हो जाए, कैटेगरी को कम कर दो। सो सेम ही नाम वाले तो अलग स्कीम क्यों है, मर्ज कर डालो उसको। तो सेबी ने ये सब पे एक्शन लिया हुआ है। और एक लास्ट और इंपॉर्टेंट चीज है रिस्क ऑफ अनएथिकल प्रैक्टिसेस। जब मैं बोलता हूँ prashantjain के पास तीस चालीस हजार करोड़ का फंड है और वो जब डालेगा पांच छह हजार करोड़ रुपए कोई स्टॉक में, टाइटन जैसे स्टॉक में, तो उसको पता है मेरे पांच छह हजार करोड़ डालने पे ही मार्केट तो ऊपर हो जाएगा, तो क्यों ना मैं अपने पर्सनल अकाउंट में अपनी बीवी के या अपने रिलेटिव के अकाउंट में हजार दो हजार शेयर ले लेता हूं और फिर इधर कंपनी के लिए पांच हजार करोड़ का शेयर बाय करता हूं, शेयर भाव ऊपर, प्राइस ऊपर, इधर मैंने शेयर बेच दिया। क्या गलत किया मैंने? गलत किया मैंने? कुछ गलत किया? नुकसान हुआ क्या तुम्हारा? गलत हुआ या नहीं हुआ? एथिकल और अनएथिकल? चलो unethical. Not only unethical, it is illegal. Why? It is called insider trading. मेरे पास मटेरियल नॉन पब्लिक इंफॉर्मेशन था, उसका मैंने यूज किया। It is just not unethical but illegal also. इसी के ऊपर यूएस का one of the biggest investment banker, जिसका नाम था जो गोल्डमैन सैक्स वर्ल्ड्स बिगेस्ट बैंक का हेड रजत गुप्ता, उसको भी जेल हुआ है। मैकेंजी वर्ल्ड्स बिगेस्ट कंसल्टेंट का वो सीईओ था, वो भी जेल जा चुका है इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से। Insider trading is a very very big crime. अब आप बोलोगे इसमें गलत क्या हुआ? गलत हुआ क्योंकि लोगों का मार्केट से भरोसा उठ जाएगा और लोग आपको भरोसे के लिए पैसा दे रहे हैं। ये सिर्फ अनएथिकल नहीं है, इट्स इलीगल ऑल्सो एवरीवन। ये थोड़े बहुत डिसएडवांटेजेस है। अब मेरे को थोड़ा बहुत जब समझा है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री क्या है, एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है, क्या क्लासिफिकेशन है, it's a trust, it has a pass through structure, then I am थोड़ा बहुत excited to invest in the mutual funds. And now when you think of investing wherever you want to, for example मैं रिलायंस में इन्वेस्टमेंट करने जाता हूं, मैं सबसे पहले देखता हूं रिलायंस का शेयर प्राइस क्या है।
उसी तरीके से जब मैं म्यूचुअल फंड में एंटर होता हूं तो मैं सबसे पहले देखूंगा म्यूचुअल फंड का प्राइस क्या है, उसको अपन बोलते हैं प्यार से क्या, NAV, नेट एसेट वैल्यू। यहां से आपके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट का शुरुआत होगा, NAV, एवरीवन। सो आपका पूरा म्यू-, पूरा म्यूचुअल फंड है ना, दो हिस्सों में बाइफर्केटेड एवरीवन, दो हिस्सों में, in fact rather three I would say, A B C. एक तो है कैलकुलेशन ऑफ NAV. आपका म्यूचुअल फंड में जितने भी समझे ना, एक कैटेगरी कैलकुलेशन ऑफ NAV पे, NAV कैसे कैलकुलेट करने का, मैक्सिमम सम उस पे। दूसरा पार्ट है calculation of returns. Calculation of return मतलब जिस जो भी आपने NAV पे डाला, निकाला, उसमें कितना रिटर्न आया, pre tax, post tax, after cost, without cost, वो सब। और तीसरा कैटेगरी है वो है परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन। परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन मतलब जो फंड मैनेजर ने किया काम वो सही किया कि नहीं किया, उसका परफॉर्मेंस अपन इवैल्यूएट करेंगे। अब ये जो तीन सेक्शन है, calculation of NAV, calculation of return और परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन, उसमें से जो थर्ड वाला सेक्शन है ना, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन पब्लिक, ये परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन के टाइम पे आपको स्टैटिस्टिक्स का जरूरत पड़ेगा कैलकुलेशन के लिए, स्टैंडर्ड डिविएशन, बीटा, ये सब चीज का। इसके लिए ये अपन तभी कर पाएंगे जब अपन पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पढ़ेंगे। सो आपका परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन वाला पार्ट पोर्टफोलियो में है, है वो म्यूचुअल फंड का, बट पोर्टफोलियो के बाद ही अपन वो कर पाएंगे। So cut short, mutual fund में दो चीजें, कैलकुलेशन ऑफ NAV और कैलकुलेशन ऑफ रिटर्न्स। रिटर्न्स आप किसके लिए कैलकुलेट कर रहे हो, amc के लिए या इन्वेस्टर के लिए? इन्वेस्टर के लिए। और NAV कैलकुलेट करके कौन देगा? amc. तो पूरा म्यूचुअल फंड अगर मैं समेट लूं तो दो हिस्सों में, एक amc की तरफ से और दूसरा इन्वेस्टर की तरफ से। उसमें से मैं पहले पार्ट में हूं NAV, that is from the AMC perspective. NAV क्या होगा या क्या होना चाहिए। अब मेरे लिए ये सब आप जो सोच रहे होगे कि ये सब डिस्कशन का क्या जरूरत है, आपका वो फ्लो में आना जरूरी है कि मैं कर क्यों रहा हूं, ताकि कैसे करने का मच इजियर हो जाए everyone. So the most important that the first thing that will start is NAV. When I say NAV, NAV, net asset value, नाम के अंदर ही मीनिंग। म्यूचुअल फंड क्या करता है, आपसे पैसा लेता है और वो मार्केट में डालता है। सो आपसे समझो 100 करोड़ रुपए लिया और मार्केट में डाला, मार्केट में मतलब किधर किधर डालेगा, किधर किधर, स्टॉक या bonds. अब अगर वो स्टॉक और बॉन्ड में डाला है तो उससे कुछ रिटर्न भी तो आएगा, डिविडेंड या इंटरेस्ट। डिविडेंड आया उसको हम लोग बोलते हैं रिसीवेबल्स, इंटरेस्ट आया या अक्रू हुआ तो उसको अक्रूड इनकम बोलते हैं। ये सब क्या करेंगे, ये आप ही के फंड में है ना, तो आपके फंड का जो भी मार्केट वैल्यू है उसमें रिसीवेबल्स और अक्रूड इनकम को ऐड करेंगे, और उसके ऊपर जो भी एक्सपेंस होगा, जो भी एक्सपेंस होगा, सर सबसे बड़ा एक्सपेंस क्या होगा, मैं बताऊंगा आगे सब लिखाऊंगा। सबसे बड़ा फंड मैनेजमेंट फीस, वो रोज तो नहीं देता हूं ना, वो अक्रू होते जाता है, तो वो अक्रूड एक्सपेंसेस माइनस करूंगा और कुछ लायबिलिटीज है तो वो लेस कर दूंगा।
तो आपके फंड में जो कुछ भी ऐड हो रहा है सब प्लस जो माइनस होगा, जो भी फी भी हो सब मैं माइनस करूँगा। That is NAV per unit. Unit, unit मतलब जितना नंबर ऑफ यूनिट्स मैंने इशू किया। जैसे अपन नंबर ऑफ शेयर्स इशू करते हैं म्यूचुअल फंड में, शेयर ना बोल के अपन क्या बोलते हैं? यूनिट्स। शेयर होल्डर्स के बदले में क्या बोलूँगा? Unit holder. क्यों वो भी पता चलेगा आपको, ऐसे फैंसी नेम नहीं रखा है। So what is NAV? NAV is excess of market value, extra excess of market value of all the investments including cash. Including cash, cash मतलब किधर? Liquid funds. अब आप बोलोगे सर equity फंड में लिक्विड फंड में क्यों डालता है पब्लिक? मैंने आपसे 100 करोड़ रुपया लिया, पूरे का पूरे मार्केट में डाल दिया और ओपन एंडेड फंड है। आप में से कल सवेरे कोई आके बोलेगा सर मेरे को विड्रॉ करने का है तो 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 तो, तो मेरे को कुछ प्रपोर्शन मजबूरन बेचना पड़े, खर्चा लग जाए एक दिन में, टैक्स वैक्स लग जाए, एसटीटी लग जाए। मैं ये क्यों करूँ? मैं इसके लिए कुछ पैसा स्पेयर में रखता हूँ लिक्विड funds के लिए, फॉर लिक्विडिटी। बहुत सारे इन्वेस्टर एंटर होंगे, बहुत सारे इन्वेस्टर एग्जिट होंगे, उनके लिए। कोई भी म्यूचुअल फंड कंपनी पूरा पैसा, पूरा पैसा एक साथ इन्वेस्ट नहीं कर देता, अराउंड 8 से 10% पैसा कैश में रखता है। पब्लिक, आपने तो 100 रुपया दिया, मैंने तो पूरा 100 डाला, मतलब उसमें से 90 समझो बैंक में डाला, equity में डाला, 10 कैश में डाला, आपने तो 100 ही डाला ना। तो market value, market value of all investment जब मैं बोलता हूं मतलब ऑल इन्वेस्टमेंट में क्या आएगा? जिधर जिधर पैसा डाला वो तो आएगा ही, plus cash. That is very interesting. So क्या लिखा है मैंने? It is excess of market value of all investment including cash over the liability and expenses of a particular scheme, of a particular scheme. उसमें सबसे पहला market value of all investment, मतलब आपने जिधर जिधर भी पैसा डाला उसका मार्केट वैल्यू। सो मैं किधर पैसा डालता हूँ? equity और बॉन्ड। तो मार्केट वैल्यू क्या है? It is the total value of all the securities like debt, equity, cash invested in the respective scheme. It is based on the latest price traded in the market, that is closing price of the equity on the date of calculation of NAV. मतलब समझो कल के दिन पे या आज के दिन पे, समझो मंडे के दिन पे आज मार्केट जो भाव पे बंद होगा, मेरे स्कीम में जितने भी शेयर्स है उनका क्लोजिंग प्राइस साढ़े तीन के बाद जो भी क्लोजिंग प्राइस आएगा वो क्लोजिंग प्राइस पे आज का NAV डिसाइड होगा। एवरीवन, अब मैंने तो स्टॉक में भी डाला रह सकता है, बॉन्ड में भी डाला रह सकता है। अब ये स्टॉक में से डिविडेंड विविडेंड मिला तो क्या करूँगा? ऐड। क्यों? आप ही के पैसे में ऐड करना, आप ही का फंड है, आपका 100 करोड़ का फंड है, उसमें से 10 करोड़ डिविडेंड आया तो मैं 10 करोड़ ऐड कर दूँगा। सो उसको अपन क्या बोलते हैं? रिसीवेबल्स। क्या लिखा है receivables? It includes all the receivables from the invested securities like dividends from equity investment till the date of NAV calculation. याद रखना till the date of NAV calculation. क्यों मैं बोल रहा हूँ टिल द डेट? आप बार बार देखोगे till the date, till the date, क्यों? डेली कैलकुलेट होता है, तो उस दिन तक का।
Everyone. Accrued income, accrued income अभी बॉन्ड हुआ, बॉन्ड, बॉन्ड में रोज तो इंटरेस्ट मिलेगा नहीं, समझो मंथली इंटरेस्ट मिलेगा, लेकिन ओपन एंडेड फंड में आप आज रह के कल निकल सकते हो, तो आपको प्रोपोर्शनेटली मेरे को मंथली इंटरेस्ट अक्रू करना पड़ेगा। एवरीवन। तो अक्रूड इनकम में क्या आएगा? All those assets which are going to accrue some income, bond, debentures, treasury bills, आप जो भी बोलो। सो ये सब मेरे को रोज का रोज कैलकुलेट करना पड़ेगा। That is accrued income. तो accrued income it includes interest on securities like bond और debentures accrued till the date of NAV calculation. अब जैसे इनकम अक्रू होगा वैसे एक्सपेंसेस भी अक्रू होगा। क्यों? क्योंकि जो बंदा पंद्रह दिन बाद जा रहा है उसको पंद्रह दिन का प्रोपोर्शनेट फी भी तो लगना चाहिए। सो अक्रूड एक्सपेंसेस में क्या आएगा? It includes recurring expenses. Recurring मतलब जो हर बार देना पड़े, जैसे फंड मैनेजमेंट चार्जेस हो गया, बराबर। तो recurring expenses like management fees, taxes, custodian charges. Custodian, custodian charges sir mutual fund का सिस्टम समझो। आपने म्यूचुअल फंड को पैसा दिया, मतलब amc को पैसा दिया, वो amc आपके पैसे से शेयर खरीदेगा, उसका, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी और उसका अथॉरिटी वो शेयर में सिर्फ ट्रेड करना है, वो शेयर अपने जेब में तो नहीं रख सकता। तो आपने और मैंने अपना एसेट संभालने के लिए कस्टोडियन को रखा रहता है, जैसे कि बैंक, वो कस्टोडियन के पास अपने एसेट सेफ है। amc का काम क्या है? उसमें बाई सेल करना, वो जो एसेट अपने घर पे रखना काम नहीं है उसका। सो आपने और मैंने एक थर्ड पार्टी को अपॉइंट किया हुआ है, कस्टोडियन को। फॉर एग्जांपल एचडीएफसी बैंक को रखा हुआ है, तो एचडीएफसी बैंक आपके और मेरे जो आपके जो शेयर्स है म्यूचुअल फंड वाले, जो फंड मैनेजर ट्रेड कर रहा है, वो अपने पास सेफ रखेगा। थर्ड पार्टी उसका चार्ज लेगा, वो कस्टोडियन चार्जेस कौन भरेगा? जिसका शेयर है वही भरेगा, इन्वेस्टर भरेगा। तो म्यूचुअल फंड कंपनी वो शेयर भी काटेगा, वो उसका कॉस्ट भी काटेगा। सो ये सब, ये सब, ये सब अक्रूड एक्सपेंसेस के अंदर आ जाता है। Can you believe how beautiful our industry is? Fortunately SEBI ने क्या बोल दिया पता है? आप मैक्सिमम आपको जो खर्चा करना है करो, फंड मैनेजर को दस करोड़ का सैलरी दो, सौ करोड़ का सैलरी दो, यू, मैं आपको बोला ना tightly regulated, highly regulated, SEBI advantage है अपना। सेबी क्या बोलता है? No mutual fund can charge more than two point two five percentage of the AUM. आपका जितना एयूएम है ना उसका टू पॉइंट टू फाइव परसेंटेज सालाना, उससे ज्यादा इन्वेस्टर को चार्ज नहीं कर सकते हो। मैक्सिमम कॉस्ट रख दिया। अब इसके बारे में आगे जब अपना एक्सपेंस रेशियो पे समय तब मैं डिटेल में बताऊंगा, उसमें भी बाइफर्केशन है। टू पॉइंट टू फाइव मैक्सिमम। और अगर आप एक पर्टिकुलर स्कीम में पचास हजार करोड़ से ज्यादा मैनेज कर रहे हो तो एक टक्का ही चार्ज कर सकते हो, वन पॉइंट जीरो फाइव समथिंग। इतना सारा रिस्ट्रिक्शन है किसके ऊपर? amc के ऊपर। क्यों? इन्वेस्टर के भले के लिए करो, इन्वेस्टर को कम से कम कॉस्ट में दो।
एवरीवन, अब आप सोचोगे कौन बेवकूफ है म्यूचुअल फंड का बिजनेस करेगा, कॉस्ट तो कितना कम है, एडवांटेज है अगर एयूएम बढ़ा तो, तो वो तीन लाख करोड़ का एक टका भी बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है। हर साल तीन तीन हजार करोड़ का fixed fee, it becomes a big amount. समझ रहे हो? एयूएम बढ़ा तो वॉल्यूम वाला बिजनेस, इसके लिए ये 42 AMCs में से ना आधे से ज्यादा तो शटडाउन हो जाता है 10-15 साल में, ब्रेक इवन ही नहीं कर पाते। बट जो ब्रेक इवन कर लिए उनके मजा है, उनका तो फिक्स्ड इनकम है ऐसा। सो अक्रूड एक्सपेंसेस और आउटस्टैंडिंग लायबिलिटीज। जब मैं आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी बोलता हूं सर, वैसे म्यूचुअल फंड में कोई भी आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी रख नहीं सकता है, मतलब म्यूचुअल फंड उधार का पैसा लेके बोरो करके इन्वेस्ट नहीं कर सकता। लेकिन, लेकिन एक माइनर चीज हो जाता है, क्या पता है मार्केट में एक सिस्टम है जिसको बोलते हैं टी प्लस टू सेटलमेंट। मतलब आज आपने शेयर लिया तो डीमैट में रिफ्लेक्ट कब करता है? टी प्लस टू, उस दिन प्लस दो दिन बाद। तो दो दिन के लिए, दो दिन के लिए वो नोशनल लायबिलिटी दिखता है, और वो भी तो भरना है। मतलब आज जिसने समझो आज कंपनी ने शेयर खरीदा, दो दिन बाद वो पे करेगा म्यूचुअल फंड कंपनी, लेकिन आज के NAV में रिफ्लेक्ट कर देना जरूरी है उसको, ताकि जो बंदा एंटर एग्जिट कर रहा है उसका वो फैक्टरिंग हो जाए। तो इसको टेम्पररी वो आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी में खड़ा रहता है, इसको भी अपन एडजस्टमेंट करते हैं everyone. So that is outstanding liability. तो अब अगर मैं बात करूं यहां पे पब्लिक, मैं अगर यहां पे बात करूं कि यहाँ पे, अ, NAV का फॉर्मूला क्या है, तो क्या आप बता सकते हो मेरे को NAV में क्या क्या आएगा? आपका फंड है, क्या क्या आएगा जरा बता सकते हो, थोड़ा ट्राई कर सकते हो क्या? Market value of all investments किधर भी डाला रहेगा, लेकिन ब्रैकेट में मैंने क्या बोला, इंक्लूडिंग कैश। ये बहुत सेंसिटिव है, क्यों? इंस्टीट्यूट है ना, इंफॉर्मेशन में से कैश गायब कर देता है, हिडन रहता है बहुत बार। क्या करने का मैं बताऊंगा। प्लस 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 जो भी मिल रहा है ऐड करो, क्या रिसीवेबल्स डिविडेंड के फॉर्म में, प्लस प्लस क्या बॉन्ड रहेगा तो accrued income, less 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 कुछ करूंगा पब्लिक, लेस करूंगा क्या अक्रूड एक्सपेंसेस if any और आउटस्टैंडिंग लायबिलिटीज। ये सब, ये सब पब्लिक, ये सब क्या, ये तो टोटल वैल्यू हुआ divided by number of units outstanding. ये बनेगा मेरा NAV पर यूनिट का फॉर्मूला एवरीवन। अब समझो भी आएगा उसमें मैं देख लूंगा कि मेरा पहला फॉर्मूला NAV पर यूनिट का। लेकिन मैंने आपको बोला म्यूचुअल फंड में क्या ट्रांसपेरेंसी इज इंपॉर्टेंट, मतलब अब NAV तो रोज पब्लिश होगा रोज, क्योंकि मार्केट तो चल रहा है रोज ट्रेडिंग डे पे। तो सेबी क्या बोलता है, हर रोज मार्केट कब खत्म होता है, साढ़े तीन, साढ़े तीन बजे, सात बजे तक आपने NAV पब्लिश कर देने का। और इसके साथ NAV के पीछे थोड़े थोड़े इंडस्ट्री के म्यूचुअल फंड में सेबी के कानून है, तो वो मैंने इंपॉर्टेंट नोट में लिखा हुआ है, जो आपको नोट के, मेरे नोट के अंदर जहाँ पे सब जगह पे आपको ये केआरडी नोट मिलेगा, वहां पे क्या है, वहां पे मैंने क्या लिखा हुआ है पब्लिक, किधर गया? हाँ, वहां पे मैंने क्या लिखा हुआ है public, SEBI has notified certain valuation norms for calculation of NAV of mutual fund scheme separately for traded and non traded security. मतलब ट्रेडेड और नॉन ट्रेडेड, बहुत सारे ऐसे bonds है जो लिस्टेड नहीं है, उसका वैल्यूएशन कैसे करने का अपन वैल्यूएशन ऑफ equity और बॉन्ड में सीखेंगे, बट सेबी जैसा बोलता है वैसे ही करने का। तो उसमें कंपनी डिसाइड नहीं कर सकती कैसे वैल्यूएशन करने का। तो सेबी ने ये सब क्लेरिफाई किया हुआ है। According to SEBI regulation for mutual fund, that is regulation 48, AMCs are required to compute and disclose NAV on a regular basis, that is daily or weekly. In fact, most of the cases में daily. हाँ, it has to be published after the close of market on every trading day at 7 p.m. in at least two daily newspapers and in at least two daily newspapers on the next day. मतलब आपको वेबसाइट पे उसी दिन पे 7 बजे मिल जाएगा NAV क्या है शाम के, लेकिन आप नेक्स्ट डे पे आपको पेपर में कब मिलेगा? नेक्स्ट डे। ये कंपलसरी है म्यूचुअल फंड को करना ट्रांसपेरेंसी के लिए NAV के बारे में। हालांकि आपको ये सब सब में नड़ेगा नहीं, बट कभी कभार आपको ये सब हेल्पफुल रहेगा कि ये NAV कौन से दिन का, NAV कौन से दिन का, हाँ ये उस दिन का NAV, पहले दिन का NAV, बाद में के दिन का NAV, ये सब चीज आएगा। That is with regards to all this NAV. अब जब मैं ये NAV का कैलकुलेशन करने जाऊंगा, so now will start up doing the sums. तो आप जरा वहां पे सॉल्यूशन में आओगे, अब अपना सब सम स्टार्ट होगा। आप नोटबुक पेन निकाल लो और साथ में अपना कैलकुलेटर भी निकाल लो। एवरीवन बंद कर दो। चलो आगे सब लोग पब्लिक पार्ट 1 पे आते हैं अपन, कैलकुलेशन ऑफ NAV. जरा आपको वहां पे एग्जांपल 1 और 2 दिख रहा है, ये दो एग्जांपल करने के बाद ही अपन कर पाएंगे जो अपने क्वेश्चन टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन है। तो एवरीवन जरा हर सम जो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है ना, हर सम में कुछ एक नया नया चीज होते रह रहा है, वो नोटिस करते रहना। और सम के नीचे मैंने वहां पे डिटेल में नोट वोट लिखा है उसका क्लैरिफिकेशन वगैरह के बारे में, वो सब आप कर पाओगे तब जाके एक बड़ा सम कर पाओगे। सो, क्या आपको वहां पे पहला सम दिख रहा है, क्या है वहां पे everyone example, the portfolio of an equity mutual fund name AB Aditya Birla Frontline. वो आप इग्नोर कर सकते हो। इंस्टीट्यूट के सम में X Y Z mutual fund होगा, P Q R mutual fund होगा, मैंने हर जगह पे स्कीम के ओरिजिनल नाम रखे हुए रेफरेंस के लिए। AB frontline equity fund, equity fund है मतलब सर कंपनी में वो स्कीम के अंदर दुनिया भर के स्टॉक होंगे, 25-30 से लेके 60-70 stocks तक होते हैं एक स्कीम के अंदर। हालांकि अपन इतने सारे स्टॉक ना लेके 4-5 का एग्जांपल लूंगा, तो मैंने यहाँ पे Dalmia Bharat, ITC, TCS, IB Ventures से 4 स्टॉक लिए हुए हैं। आपको क्वेश्चन में उसका करंट मार्केट प्राइस और क्वांटिटी दिया हुआ है। मार्केट वैल्यू ऑफकोर्स अपने को इंस्टीट्यूट नहीं देगा, ये अपने को निकालना पड़ेगा। कैसे निकाला मैंने market value public? Current market price into number of shares, वहां से मेरे को मार्केट वैल्यू मिलेगा पूरे फंड में जितने भी stocks है उसका, बराबर। अब क्या है नीचे क्वेश्चन में, क्वेश्चन में पब्लिक मैडम पढ़ो ना जिन।